Hello dear students, once again welcome back to our channel Gyanlab. तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं आपका chapter number 10, that is human health and disease वाले चैप्टर का One Shot lecture. आज के चैप्टर में हम डिटेल में पढ़ेंगे कि आपके एंटीजन का स्ट्रक्चर क्या होता है, एंटीबॉडी का स्ट्रक्चर क्या होता है, इम्यूनिटी क्या होती है, टाइप्स ऑफ इम्यूनिटी क्या होती है, अलग अलग टाइप के ड्रग्स क्या होते हैं, उनके साइड इफेक्ट्स क्या होते हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा। आज का ये जो लेक्चर है ये boards as well as MHTCET के स्टूडेंट्स के लिए यूजफुल है, तो दोनों बच्चे इसको देख सकते हैं। और इस चैप्टर के अगर वेटेज की हम बात करें तो बोर्ड्स में इस चैप्टर का वेटेज है अप्रॉक्सीमेटली 3 टू 5 मार्क्स और सीईटी में इस चैप्टर का वेटेज है अप्रॉक्सीमेटली 3 टू 5 मार्क्स। तो इस चैप्टर को ऑप्शन में मत रखो क्योंकि बहुत सिंपल सिंपल सी चीज़ें हैं और कुछ बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इस चैप्टर में से जो मैं आपको बता दूंगी कि एटलीस्ट वो तो करके ही जाना है, उसको तो बिल्कुल ऑप्शन में मत रखना, ठीक है। चलो सो चैप्टर स्टार्ट करते हैं। चैप्टर स्टार्ट करने से पहले एक बार मैं फिर से याद दिला दूँ कि प्ले स्टोर पे हमारा ऐप है Gyanlab. इस ऐप को डाउनलोड करके आप इसके फ्री मटेरियल का फ़ायदा उठा सकते हो। फ्री मटेरियल पे आपको चैप्टर वाइज नोट्स मिल जाएंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के और One Shot lectures के जितने भी नोट्स हैं ये सारे के सारे हम फ्री मटेरियल पे अपलोड कर देते तो आप उसको डाउनलोड करके ले सकते हो। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें हैं फ्री मटेरियल वाले सेक्शन में, तो एक बार ऐप डाउनलोड करके फ्री मटेरियल सेक्शन चेक करो। और जो बच्चे MHTCET में 95 परसेंटाइल अबव प्लान कर रहे हैं तो वो डेफिनेटली हमारा वरदान बैच ले सकते हैं। ये बैच में क्रैश कोर्स दिया गया है, इसमें आपको पूरा का पूरा detail syllabus with more than 800 MCQs आपको इसमें प्रोवाइड किए गए हैं। यस एवरीबॉडी, इसमें बहुत सारे मॉक टेस्ट हैं। मॉक टेस्ट में आपको चैप्टर वाइज प्लस हंड्रेड हंड्रेड MCQs के अलग अलग पैटर्न, अलग अलग क्वेश्चंस दिए गए हैं और ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपके 2023 के PYQ हैं जो आपको किसी भी बुक में नहीं मिलेंगे क्योंकि ये जस्ट रिसेंट लास्ट ईयर के ही है, ठीक है। तो अगर आपको अपना MHTCET का परसेंटाइल अच्छा करना है, जिसको जिसको गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए फार्मेसी का या फार्मा डी करना है, तो definitely you can purchase this course and it will be beneficial for you. उसके अलावा फ्री मटेरियल का फायदा उठाओ अगर पैसा खर्चा नहीं करना है, कुछ भी करो अपना पढ़ाई अच्छे से करो, ठीक है। चलो let's start with this chapter human health and disease. अभी अगर हम हेल्थ की बात करें तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंग हेल्थ मतलब क्या होता है? It reflects our metabolic and functional efficiency of living organism. World Health Organization ने हेल्थ को कैसे डिफाइन किया है? ये डेफिनेशन कभी भी बोर्ड एग्जाम में नहीं पूछा गया है, ये सिर्फ आपके अंडरस्टैंडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। हेल्थ मतलब क्या होता है? जिस इंसान की फिजिकल स्टेट के साथ साथ उसकी मेंटल हेल्थ, यानी कि वो दिमागी रूप से खुश है, हेल्दी है, उसका सोशल वेलबींग, सोशल वेलबींग मतलब क्या होता है, उसका जो सराउंडिंग है, उसकी जो सोसाइटी है, उसका जो फ्रेंड सर्कल है, उसके जो एनवायरनमेंट है, वो अच्छे लोगों से है, पॉजिटिविटी से भरा हुआ है और उसको कोई भी बीमारी या कोई भी डिसऑर्डर नहीं है। तो ऐसे इंसान को हम हेल्दी इंसान बोलते हैं। ये डेफिनेशन वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने दिया है। मतलब आपको फिजिकली भी कोई बीमारी नहीं होनी चाहिए, आपका सोशल स्टेटस भी अच्छा होना चाहिए, मतलब पॉजिटिव होना चाहिए, आपका आजू बाजू का एनवायरनमेंट भी हाइजीनिक होना चाहिए, तो आपको एक हेल्दी सोसाइटी में रहने वाला हेल्दी इंसान डिक्लेयर कर दिया जाता है। ठीक है, अभी हेल्थ को अच्छे से मेंटेन करके रखना है तो उसके लिए बहुत सारे पैरामीटर्स मैटर मैटर करते हैं। आपको खुद का ध्यान रखना पड़ता है, आपको अपने personal as well as community के हाइजीन का ध्यान रखना पड़ता है। मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि खुद का घर साफ रखने के चक्कर में हम अपने घर का कचरा बाहर फेंक रहे हैं, जिसके वजह से अलग अलग बीमारियां लोगों को तक पहुंच रही है। तो पर्सनल हाइजीन के साथ साथ आपको बाकी सोसाइटी की हाइजीन का भी ध्यान रखना पड़ता है। फिजिकल एक्सरसाइज इंपॉर्टेंट होती है अगर आपको फिजिकली हेल्दी रहना है। आपको अलग अलग डिजीजेस के बारे में नॉलेज होनी चाहिए, उन डिजीज़ की वजह से आपकी बॉडी पे क्या इफेक्ट हो सकता है, छोटे बच्चों को क्या खतरा होता है, सीनियर सिटीजन्स को क्या खतरा होता है, ये सारी चीज़ों के बारे में अवेयरनेस कंपलसरी सबको होनी चाहिए। कचरा कैसे आप डिस्पोज करना चाहिए प्रॉपरली जिससे मच्छर पैदा ना हो। आपके घर के बाहर अगर पानी जमा हो रहा है बारिश का, तो वो पानी को खाली करना, साफ करना क्यों ज़रूरी है, नहीं तो उसमें मच्छर के अंडे हो जाते हैं जिसकी वजह से मच्छर पैदा होते हैं और फिर मलेरिया, डेंगू जैसी बीमारी फैलती है। ठीक है, अभी देखो इधर पे क्वेश्चन दिया है कि generally individuals are conscious about their health, so define health. तो यहाँ पे हमने हेल्थ को डिफाइन कर दिया। Define infectious and non infectious disease and give their example. तो देखो दो तरीके की बीमारी होती है। इन्फेक्शियस डिजीज मतलब जो एक इंसान से दूसरे इंसान तक कम्युनिकेट हो जाती है, इसको हम कम्युनिकेबल डिजीज या कंटेजियस डिजीज भी बोलते हैं। जैसे कि आपका <coughs> फंगल इन्फेक्शन हो गया, अगर किसी को फंगल इन्फेक्शन हुआ है और उसी के कपड़े आपने पहन लिए तो उसके पसीने के वजह से वो फंगस आपको भी ट्रांसफर हो सकता है। ठीक है, और इन नॉन इन्फेक्शियस डिजीज क्या होता है, जो किसी को छूने से नहीं फैलती है, जैसे एचआईवी हो गया, कैंसर हो गया, ये किसी को छूने से नहीं होता है, ये आपके बॉडी का प्रॉब्लम है, मतलब मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है, जेनेटिक डिफेक्ट है। कैंसर तो एबनॉर्मल सेल्स की ग्रोथ की वजह से होता है और एचआईवी एक वायरल इन्फेक्शन है, तो वो भी किसी को छूने से नहीं होता है because ये आपके बॉडी का मेटाबॉलिज्म के ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है, रोज, हर रोज जब आप रोड पे चलते हो, कॉलेज जाते हो, स्कूल जाते हो, अलग अलग जगह पे जाते हो, तो हर रोज आप ये चीज़ ऑब्जर्व करते होगे कि आपके सामने कितना सारा धुआं, धूल है, कितनी सारा मतलब कितनी सारी धूल है, कितना सारा धुआं है। आजू बाजू में हम हमेशा ऑर्गेनिज्म से घिरे हुए होते हैं। We are exposed to different type of organisms on our daily basis, different different infectious agents like different bacteria, viruses etcetera. पर इतने कांस्टेंट एक्सपोजर के बावजूद भी हम जल्दी बीमार नहीं होते हैं। मतलब मैं अभी भी बीमार हूँ, मेरा गला अभी भी ठीक नहीं हुआ है, काफ़ी ज़्यादा खांसी हो रही है।
पर ये उसके वजह से नहीं है, ये मौसम चेंज हुआ प्लस कुछ मैंने ठंडा वंडा खा लिया होगा वगैरह वगैरह वटेवर। तो यहाँ पे क्या बोला गया है कि आप डेली बेसिस पे इतने ज़्यादा ऑर्गेनिजम्स को एक्सपोज होते हो, फिर भी रोज़ रोज़ अपने को हॉस्पिटल में नहीं भर्ती करना पड़ता ना, हम रोज़ रोज़ बीमार नहीं पड़ते हैं। तो क्यों क्यों हम बीमार नहीं पड़ते? क्योंकि अपने पास एक स्ट्रॉन्ग पावर होती है जिसको हम बोलते हैं immunity power. We have a special ability to resist all type of foreign bodies. अपने पास एक ब्रह्मास्त्र है, अपनी इम्यूनिटी, जो हमको ऐसे छोटे मोटे बैक्टीरियाज वायरस से प्रोटेक्ट करती है। और अपने उस ब्रह्मास्त्र को, अपने उस सीक्रेट पावर को हम बोलते हैं इम्यून सिस्टम। इम्यून सिस्टम क्या करता है? ये ऐसे ही किसी भी एरे गहरे नत्थु गहरे बैक्टीरिया से हमको प्रोटेक्ट करता है, ठीक है, या पैथोजन से प्रोटेक्ट करता है। ओके, अभी इम्यूनिटी वर्ड मतलब क्या होता है? इम्यूनिटी वर्ड का मतलब होता है कि आप किसी भी इंजरी से खुद को अगर प्रोटेक्ट कर सकते हो, किसी भी पैथोजन से अगर खुद को प्रोटेक्ट कर सकते हो, तो इसका मतलब आपका इम्यून सिस्टम अच्छा है, आपके पास अच्छी इम्यूनिटी है। <coughs> वो शिल्पा शेट्टी की ऐड आती है ना, याकुट पियो तो आपका स्टमक अच्छा रहेगा, आपके गट में अच्छे हेल्दी बैक्टीरिया होंगे जो आपका डाइजेशन अच्छे से करेंगे। और ऐसे बहुत सारे पिक्चर्स में भी बोला जाता है कि पेट अगर अच्छा रहेगा तो पूरा मूड अच्छा रहता है, दिन अच्छा जाता है। लेकिन अगर ज़रा सा भी पेट अपसेट हो गया तो फिर मूड ख़राब हो जाता है, जिसकी वजह से पूरा दिन ख़राब हो जाता है और बाकी के बॉडी के बायोलॉजिकल एक्टिविटीज़ में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस हो जाते हैं, ठीक है। तो इन सारे हार्मफुल पैथोजेंस के अगेंस्ट हमको प्रोटेक्शन देने के लिए जो हमारा सिस्टम हमारे पास होता है, उस सिस्टम को हम बोलते हैं इम्यून सिस्टम। और ये सिस्टम <coughs> ये इम्यून सिस्टम क्या करता है, हमको इस इन्फेक्शियस डिजीज से प्रोटेक्ट करता है, हमारी बॉडी में इम्यून रिस्पॉन्स क्रिएट करता है, जिसके वजह से अपनी बॉडी में अगर गलती से कोई भी फॉरेन एंटीजन आया, एंटीजन मतलब फॉरेन पार्टिकल जो जब अपनी बॉडी में आता है तो कुछ ना कुछ रिएक्शन दिखाता है, तो इस फॉरेन पार्टिकल से बचने के लिए अपनी बॉडी जो रिस्पॉन्स दिखाती है उस रिस्पॉन्स को बोलते हैं इम्यून रिस्पॉन्स, और ये इम्यून रिस्पॉन्स मिलता है इम्यूनिटी के वजह से। So this is the definition of immunity. अब इम्यूनिटी का ये जो कॉन्सेप्ट है, ये कॉन्सेप्ट हमको दिया था एडवर्ड जेनर नाम के साइंटिस्ट ने। This is your CET question, और ये बोर्ड्स में भी पूछा जाता है वन मार्क के लिए, who gave, who discovered the term immunity. ठीक है, इम्यूनिटी मतलब क्या होता है? फ्रीडम और एक्सेप्ट, मतलब <coughs> बीमारी से आज़ादी, पैथोजन से आज़ादी, that is the meaning of immunity. अभी एडवर्ड जेनर ने कैसे ये टर्म हमको दिया? सबसे पहली बात, Edward Jenner was from England. इन्होंने क्या किया, काउपॉक्स वैक्सीन, इन्होंने काउपॉक्स का वैक्सीन बनाया जो स्मॉल पॉक्स के अगेंस्ट इफेक्टिव थी। मतलब क्या, देखो हर एक एनिमल को अलग अलग बीमारी होती है। तो यहाँ पे काव को एक वायरल इन्फेक्शन हुआ, काउ पॉक्स, और जो जो औरत इस गाय का ध्यान देती थी, इस गाय का दूध वगैरह निकालती थी, वो वायरल इन्फेक्शन इसके बॉडी में भी फैल गया, ठीक है। काउपॉक्स इन्फेक्शन इस लेडी को भी हो गया और इस लेडी के कांटेक्ट में जो बच्चा आया उसको भी काउपॉक्स इन्फेक्शन हो गया। अब क्या होता है ना, अपनी बॉडी में जब भी कोई फॉरेन एंटीजन जाता है तो अपनी बॉडी के इम्यून सेल्स एकदम से एक्टिव हो जाते हैं और वो उस फॉरेन सेल से फाइट करने के लिए फटाफट फटाफट एंटीबॉडीज बनाना चालू कर देते हैं। तो काउपॉक्स का इन्फेक्शन जब इस लेडी में गया और इस लेडी का ये इन्फेक्शन जब इस बच्चे में गया तो इन दोनों में काउपॉक्स का पैथोजन था। अब इस काउपॉक्स पैथोजन के अगेंस्ट, मतलब ये काउपॉक्स का जो एंटीजन है इसके अगेंस्ट इनकी बॉडी में क्या बनने लगा, काउपॉक्स का एंटीबॉडी। एंटीजन मतलब पैथोजन और एंटीबॉडी मतलब केमिकल। अगर आपकी बॉडी में कोई पैथोजन गया है तो उसको एंटीजन बोलते हैं और उसके वजह से अपनी बॉडी में जो प्रोटेक्टिव केमिकल बनता है उसको एंटीबॉडी बोलते हैं। वापिस सुनो, आपकी बॉडी में अगर बाहर से कोई पैथोजन गया तो उसको एंटीजन बोलेंगे और आपकी बॉडी फिर उस पैथोजन से फाइट करेगी। फाइट करने के लिए आपकी बॉडी में स्पेशल प्रोटीन केमिकल्स बनते हैं, तो उन स्पेशल प्रोटीन केमिकल्स को हम एंटीबॉडी बोलते हैं। तो इनकी बॉडी में जब काउपॉक्स का पैथोजन गया तो इनकी बॉडी में काउपॉक्स के अगेंस्ट एंटीबॉडी बना। अब देखो, अब ये वायरस इतना ज़्यादा डेडली नहीं था कि इस वायरस की वजह से बच्चे की डेथ हो जाएगी। तो ये एंटीबॉडी इनके ब्लड में घूम रहा था। यह एंटीबॉडी ने इस बच्चे को काउपॉक्स से थोड़ा, मतलब थोड़ा ये बच्चा बीमार हुआ, लेकिन उसके बाद ये ठीक हो गया। तो अब इसके ब्लड में कौन सी एंटीबॉडी है, काउपॉक्स की एंटीबॉडी है, ठीक है। अब ये औरत जो है इसको स्मॉल पॉक्स का इन्फेक्शन हो गया और इसका इन्फेक्शन वापस से इस बच्चे को फैल गया। मतलब हो सकता है ये लोग भाई बहन हो, अंकल आंटी और भतीजा हो, या फिर मम्मी और बच्चा हो, जो भी है। अब ये आंटी को फिर से स्मॉल पॉक्स इन्फेक्शन हुआ। इस बार कौन सा इन्फेक्शन हुआ, स्मॉल पॉक्स। और स्मॉल पॉक्स इन्फेक्शन डेडली था, जिसको भी होता था उसकी डेथ हो जाती थी, क्योंकि इसके बारे में कोई वैक्सीन या कोई एंटीबॉडी नहीं था अपने पास। तो क्या देखने को मिला कि जब इस लेडी को स्मॉल पॉक्स का इन्फेक्शन हुआ और वही स्मॉल पॉक्स इन्फेक्शन जब इस बच्चे के पास ट्रांसफर हुआ तो ये बच्चे ये बच्चा बीमार नहीं हुआ, क्योंकि इसकी बॉडी में पहले से क्या था, काउपॉक्स का एंटीबॉडी प्रेजेंट था। और एडवर्ड जेनर ने ये ऑब्जर्व किया कि ये जो काउपॉक्स का एंटीबॉडी है ये स्मॉल पॉक्स के अगेंस्ट भी फाइट कर रहा है, मतलब काउपॉक्स का एंटीबॉडी स्मॉल पॉक्स को मार रहा है। तो ये तो एक अद्भुत टाइप का वैक्सीन बन गया था। <coughs> ऐसे होता है कि अगर आपके सेम फैमिली के वायरसेस रहेंगे तो एक ही एंटीबॉडी कभी कभी उस दूसरे वायरस के ऊपर भी अटैक करती है जिसके लिए वो नहीं बनाई गई थी। तो यहाँ पे काउपॉक्स का जो वैक्सीन था, मतलब काउपॉक्स के लिए जो एंटीबॉडी बना था, वही एंटीबॉडी अब स्मॉल पॉक्स को भी मार रहा है। तो यहाँ पे ये बच्चा बीमार नहीं हुआ क्योंकि इसकी बॉडी में पहले से काउ पॉक्स का एंटीबॉडी था। आप बोलोगे मैम लेकिन इसकी बॉडी में तो स्मॉल पॉक्स आया ना, तो काउ पॉक्स की एंटीबॉडी स्मॉल पॉक्स को कैसे मार सकती है? वो उसके प्रोटीनिक स्ट्रक्चर्स के ऊपर डिपेंड करता है। हो सकता है काउ पॉक्स की जो एंटीबॉडी है वो स्मॉल पॉक्स को भी सिमिलर स्ट्रक्चर समझ के उसको डिस्ट्रॉय कर रही है। कैसे मार रही है उससे ज़्यादा ज़रूरी है कि मार रही है, यानी स्मॉल पॉक्स का सोल्यूशन मिल गया। जिस चीज़ का सोल्यूशन नहीं था उस चीज़ का सोल्यूशन मिल गया, क्योंकि स्मॉल पॉक्स की वजह से बहुत सारे लोगों की डेथ हो रही थी। तो फाइनली एडवर्ड जेनर ने काउ पॉक्स का वैक्सीन यूज करके स्मॉल पॉक्स का इलाज ढूंढा, जो कि एक वायरल इन्फेक्शन है। और जब हम इम्यूनिटी से रिलेटेड कोई स्टडी करते हैं तो उसको बोलते हैं इम्यूनोलॉजी। लॉजी वर्ड का मतलब होता है स्टडी। किसकी स्टडी कर रहे हैं हम? इम्यून स्टडी, इम्यून सिस्टम की। तो it is a branch of science जिसमें हम इम्यून सिस्टम की स्टडी करते हैं, जिसमें हम बॉडी का अलग अलग इम्यून रिस्पॉन्स समझने की कोशिश करते हैं कि अपनी बॉडी हर एक पैथोजन के लिए कैसे रिएक्ट करती है। जैसे कि अभी कोई नॉर्मल चोर रहेगा तो उसके लिए ब्लैक कैट आर्मी नहीं आएगी, उसके लिए नॉर्मल पुलिस हवलदार काफ़ी है। कोई बड़ा टेररिस्ट रहेगा तो फिर उसके लिए सीबीआई और हायर ऑफिशियल्स को बुलाना पड़ता है, क्योंकि जितना ज़्यादा हायर लेवल का क्रिमिनल रहता है उतना ज़्यादा वो कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रैटेजी बनाता है। तो वैसे ही हमारी बॉडी में भी अलग अलग टाइप के पैथोजन के लिए अलग अलग टाइप का इम्यून रिस्पॉन्स होता है, और इस इम्यून रिस्पॉन्स की स्टडी को हम बोलते हैं इम्यूनोलॉजी। किसने कॉन्सेप्ट दिया था ये? एडवर्ड जेनर ने। This is very important. So यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक क्या है अपने इम्यून सिस्टम की? पहली चीज, अपने बॉडी के एंटीबॉडी खुद को डिस्ट्रॉय नहीं करते। इनको बराबर पता है कि बाहर से आया हुआ पैथोजन कौन सा है और खुद के हेल्दी बॉडी सेल्स कौन से हैं। So they can distinguish between own body cells and foreign body cells. एक बीमारी होती है ऑटो इम्यून डिसऑर्डर जिसको हम बोलते हैं रूमेटॉइड आर्थराइटिस। रूमेटॉइड आर्थराइटिस में क्या होता है, इसमें आपके बॉडी के जो डब्ल्यूबीसी सेल्स हैं वो आपकी बॉडी के हेल्दी सेल्स को मारने लग जाते हैं, जिसके वजह से बहुत ज़्यादा जॉइंट पेन्स वगैरह होता है। संधिवात सुना होगा सबने, जॉइंट पेन्स बहुत ज़्यादा होता है। तो वो उसके दो रीज़न होते हैं। एक गाउट आर्थराइटिस, मतलब आपके जॉइंट्स में यूरिक एसिड डिपॉजिट हो जाता है, एक्सक्रीशन वाले चैप्टर में आपने पढ़ा है। और एक दूसरा होता है रूमेटॉइड आर्थराइटिस, ये जेनेटिक डिफेक्ट है, ये आपका ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है। इसमें आपके बॉडी के इम्यून सेल्स अपने ही बॉडी के हेल्दी सेल्स को मारने लग जाते हैं। तो ये एक जेनेटिक डिफेक्ट है, ये सबको नहीं होता है, रेयर होता है, ठीक है। तो एक अच्छा इम्यून सिस्टम क्या होता है, जो खुद के हेल्दी सेल्स और बाहर से आए हुए फॉरेन सेल्स के बीच में डिफरेंस पता कर सके। This is the first point. So immune system can differentiate between body cells and घुसपैठिया। इन्वेडर्स मतलब क्या होते हैं, बाहर के foreign pathogens. So any foreign substance <coughs> जो अपनी बॉडी में घुस के अपनी बॉडी के अंदर इम्यून रिस्पॉन्स जगाता है, उस फॉरेन सब्सटेंस को हम बोलते हैं एंटीजन। और उस एंटीजन के वजह से अपनी बॉडी में जो प्रोटेक्टिव केमिकल्स बनते हैं, उस प्रोटेक्टिव केमिकल को हम बोलते हैं एंटीबॉडी। ये मैंने अभी डिटेल में एक्सप्लेन किया। बाहर से आने वाले पैथोजन को एंटीजन बोलते हैं और अपनी बॉडी में जो प्रोटेक्टिव केमिकल बनता है, जो प्रोटीन से बनता है, उसको एंटीबॉडी बोलते हैं। ठीक है, अभी इम्यूनिटी दो टाइप की होती है, एक इन्नेट इम्यूनिटी या इनबॉर्न, जो बच्चे को पैदा होते ही अपनी मदर से मिलती है, और एक होती है एक्वायर्ड इम्यूनिटी। एक्वायर्ड इम्यूनिटी यानी कि जो वो बच्चा बाहर एनवायरनमेंट से अडेप्ट करता है। जैसे जब बच्चे बड़े होते जाते हैं तो उनको अलग अलग टीकाकरण करते हैं, उनको पोलियो ड्रॉप्स पिलाते हैं, उनको बीसीजी वैक्सीन देते हैं, कोलेरा वैक्सीन, मतलब ऐसे अलग अलग टाइप के <coughs> इंजेक्शन्स दिए जाते हैं। सुना होगा ना, आपको भी मिला होगा, एक साल, तीन साल, पाँच साल, सात साल, दस साल, तेरह साल की उम्र में अलग अलग बीमारियों के बूस्टर डोसेस मिलते हैं। तो उसको अक्वायर्ड इम्यूनिटी बोलते हैं, क्योंकि ये आपको नेचुरली नहीं मिला है, ये आपको लेना पड़ता है। और इन्नेट या इनबॉर्न इम्यूनिटी मतलब क्या होता है, जो आपको पैदा होते ही अपनी मम्मी से मिलता है। तो इन्नेट इम्यूनिटी जो आपको पैदा होते से ही मिला है, it's a natural defence system of the body. ये आपकी बॉडी को ऑलमोस्ट सारे टाइप के ऑर्गेनिज्म से प्रोटेक्ट करता है। ठीक है, इन्नेट इम्यूनिटी कैसे अपनी बॉडी को प्रोटेक्ट करता है, उसको प्रोटेक्ट करने के अलग अलग तरीके हैं। पहला तरीका है एपिथेलियल सरफेस। जैसे कि अगर हम बात करें तो अपनी स्किन में जो पसीना निकलता है, उस पसीने में बहुत ज़्यादा नमक होता है, जिसकी वजह से जब आप क्रिकेट खेलते हो और खेलते खेलते जब आप ग्राउंड पे गिर जाते हो तो आपकी स्किन छिल जाती है और फिर उसी में आपका पसीना गिर जाता है, फिर वो जलता है, लेकिन फिर उस पर ना पस नहीं जमा होता है, ज़्यादा इन्फेक्शन नहीं होता है, वो वैसे ही सूख जाता है और पपड़ी बन के ठीक हो जाता है। तो ये इधर ज़्यादा इन्फेक्शन क्यों नहीं हुआ? क्योंकि आपके पसीने में सॉल्ट था, सॉल्ट की वजह से जो बैक्टीरिया होंगे वो मर गए होंगे। तो due to high concentration of salt it shows bactericidal activity. Cidal मतलब किलर, तो बैक्टीरिया को मारने वाला सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन के वजह से, अपने पसीने के वजह से आधे से ज़्यादा बैक्टीरिया मर जाते हैं। दूसरा क्या होता है, अपने पास बहुत सारा ऑयल ग्लैंड्स है, सबेशियस ग्लैंड मतलब ऑयल ग्लैंड्स। आपको देखा होगा आपने गर्मी में बहुत ज़्यादा चेहरे पे ऑयल ऑयल निकलता है। ये ऑयल क्या करता है, ये ऑर्गेनिजम्स की ग्रोथ को ब्लॉक कर देता है, जिसके वजह से ऑर्गेनिजम्स ग्रो नहीं होते, बैक्टीरिया भी नहीं ग्रो होता है और फंगस भी मर जाता है। सिडाल वर्ड का मतलब होता है किलर। फिर तीसरी चीज, ये हो गया पहला, ये हो गया दूसरा। तीसरा क्या होता है, अपने रेस्पिरेटरी ट्रैक में जो म्यूकस है, देखो घर की जब साफ सफाई होती है तो धूल मिट्टी आपके नाक में जमा हो जाती है, पर वो आगे नहीं जाती है, नाक में ट्रैप हो जाती है, क्योंकि आपके नाक में म्यूकस मेम्ब्रेन है। तो रेस्पिरेटरी ट्रैक में जो म्यूकस मेम्ब्रेन है यह किसी भी टाइप के ऑर्गेनिजम्स की एंट्री को प्रोटेक्ट करते हैं। और समझो अगर कोई ऑर्गेनिज्म अंदर चला भी गया रहेगा, पहले तो अपने नोज हेयर में वो ऑर्गेनिज्म ट्रैप हो जाएगा, अगर वो अंदर चला भी गया तो आपके गल, <coughs> गले में म्यूकस मेम्ब्रेन होता है, तो आप खक खक करके निकाल देते हो उसको। समझो वो उधर से आगे चला गया, आपके स्टमक में चला गया, तो स्टमक के मतलब ये देखो अगर गले में गया तो आप उसको एह करके बाहर निकाल दोगे, कफ करके, ठीक है। लेकिन समझो अगर वो अंदर चला गया स्टमक में चला गया तो आपके मुंह में सलाइवा होता है, सलाइवा में अलग अलग टाइप के एंजाइम्स होते हैं जो एंजाइम्स बाहर से आने वाले पैथोजन को मार देते हैं, ठीक है। या फिर अगर वो स्टमक तक चला गया तो आपको भी पता है कि अपने स्टमक में वन नॉर्मल एचसीएल होता है, तो वो जो एचसीएल है वो इतना ज़्यादा एसिडिक होता है कि वो आपके ऑर्गेनिज्म को स्टमक में मार देता है। और फिर मरने के बाद जब आप सुसु पॉटी करते हो तो उसके थ्रू वो मरा हुआ बैक्टीरिया या मरा हुआ ऑर्गेनिज्म बाहर आ जाता है। और सीमेन की अगर हम बात करें तो सीमेन में भी दो स्पेशल केमिकल्स होते हैं, ये स्पेशल सीईटी क्वेश्चन है, spermine chemical and zinc chemical. ये क्या करते हैं, जब फीमेल के रिप्रोडक्टिव ट्रैक में सीमेन जाता है तो समझो अगर फीमेल को कोई यूटरस इन्फेक्शन है या यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है तो इस केमिकल की वजह से फीमेल का जो भी वजाइना में बैक्टीरियल इन्फेक्शन होगा वो ठीक हो जाएगा, क्योंकि मेल स्पर्म के साथ साथ फीमेल को ये दो केमिकल्स भी गिफ्ट करता है, जिसकी वजह से ऐसा हमेशा होगा ऐसा नहीं है, बट थोड़ा बहुत अगर होगा तो वो इन्फेक्शन <coughs> क्लियर हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, antibacterial substances in blood and tissues. तो अपने ब्लड में तीस टाइप के अलग अलग सीरम प्रोटीन्स होते हैं जो नॉर्मली इनएक्टिव स्टेट में होते हैं, लेकिन जैसे ही कोई भी पैथोजन बॉडी में आता है तो complicate cascade complement cascade system activate होता है, जिसकी वजह से ये प्रोटीन्स एक्टिवेट हो जाते हैं और ये ढूंढ ढूंढ के अपने बॉडी के पैथोजन को मार देते हैं। इसका एक एग्जाम्पल है interferons. This is very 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 important. Interferon एक टाइप का साइटोकाइन्स है। <coughs> साइटोकाइन मतलब क्या होता है, साइटो मतलब सेल और काइन मतलब किलर। तो ये एक ऐसा केमिकल है जो अपनी बॉडी में बनता है जो सीधे आपके पैथोजन को मार देता है। कैसे मारता है, समझो ये आपके बॉडी के हेल्दी सेल्स है, इस सेल में वायरस इन्फेक्शन हो गया, तो अब ये जो सेल है ये अपने बाहर एक केमिकल रिलीज करेगा, इस केमिकल को बोलते हैं इंटरफेरॉन। तो ये इंटरफेरॉन केमिकल क्या करता है, अभी देखो ये सेल तो मर गया क्योंकि इसके पास वायरस आ गया है, तो ये सेल बाकी के सेल्स को मैसेज पहुंचाता है कि वायरस को मैंने पकड़ के रखा है, अब मैं तो मरने वाला हूँ पर तुम लोग खुद को प्रोटेक्ट कर लो। तो इंटरफेरॉन्स कौन रिलीज करता है, जिस सेल में ऑलरेडी वायरस का इन्फेक्शन हो गया है उसी सेल से इंटरफेरॉन बनता है और ये बॉडी के बाकी सेल्स को प्रोटेक्ट करने का सिग्नल देता है। तो बॉडी के जो बाकी के हेल्दी सेल्स है, ये हेल्दी सेल्स अपने बाहर एक प्रोटेक्टिव लेयर बना देते हैं, जिसकी वजह से ये वायरस इन दूसरे सेल्स के ऊपर ना मर पाए। मतलब इस सेल का क्या कहना होता है कि अभी मेरी तो बलि चढ़ गई, मैं तो मर गया, पर कम से कम तुम लोग खुद को बचा लो। सेल्यूलर फैक्टर्स क्या होता है, सेल्यूलर फैक्टर्स में अपनी बॉडी में नेचुरल डिफेंस सेल्स होते हैं जिनको हम नेचुरल किलर सेल्स बोलते हैं, और फैगोसाइटिक सेल्स। ये सेल्स अपनी बॉडी को बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन देते हैं। सबसे पहले फैगोसाइटिक सेल की बात करते हैं। इसको डिस्कवर किया था मैचनिकॉफ ने 1882 में, ये मेरे शिफ्ट में आया था सीईटी में क्वेश्चन। फैगोसाइटिक सेल्स दो टाइप के होते हैं। सबसे पहली बात, फैगोसाइटिक मतलब क्या होता है, फैगो वर्ड का मतलब होता है एनगल्फ करना, निगल लेना। जैसे आप जेली को निगल लेते हो, खाते हो और एनगल्फ कर लेते हो। तो यहाँ पे फैगो वर्ड मतलब होता है एनगल्फ करना और साइटिक वर्ड का मतलब होता है सेल। तो दो टाइप के फैगोसाइटिक सेल्स होते हैं, माइक्रोफाज और मैक्रोफाज। माइक्रोफाज क्या करते हैं, ये छोटे मोटे पैथोजन को खाते हैं, और मैक्रोफाज क्या करते हैं, ये बड़े सेल्स होते हैं, ये बड़े बड़े पैथोजन को खाते हैं। ये अपने बॉडी में से अनवांटेड फॉरेन पार्टिकल्स को रिमूव कर देते हैं। अपनी बॉडी में और एक स्पेशल टाइप के सेल्स होते हैं जिसको बोलते हैं नेचुरल किलर सेल्स। ये नेचुरल किलर सेल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हमको वायरस से भी प्रोटेक्ट करते हैं और अनवांटेड कैंसरस ट्यूमर अगर कहीं बनता रहेगा तो ये उस बनने वाले ट्यूमर को भी जाके ये फैगोसाइटिक सेल खा लेता है ताकि उधर पे ट्यूमर ना बन सके, जिसकी वजह से कैंसर ना हो। क्योंकि नहीं तो अगर ऐसा नहीं होता तो हम सबको फिर कैंसर होता। इसीलिए phagocytic cells are very important part of our immune system. अभी फीवर में क्या आता है, जब आपकी बॉडी का, जब आप खेल के आते हो, आपको चोट लग जाती है तो उस दिन आपको बहुत बुखार रहती है, फिर दूसरे दिन आप ठीक हो जाते हो बिना दवा लिए। तो यह आपके बॉडी का ना नेचुरल डिफेंस सिस्टम है। हमारी बॉडी क्या करती है, जब भी हमको कहीं इन्फेक्शन होता है, जैसे समझो इधर फोड़ी आई है तो इधर के आजू बाजू एरिया में ना बहुत गर्म हो जाएगा, तो अपनी बॉडी का टेम्परेचर क्यों बढ़ता है, क्योंकि जो नॉर्मल पैथोजन होते हैं वो 30 डिग्री सेल्सियस, 32 डिग्री सेल्सियस में अच्छे से ग्रो होते हैं। लेकिन अगर बॉडी ने अपना टेम्परेचर बढ़ा दिया तो गर्मी की वजह से वो बैक्टीरिया मर जाता है। सो अपने बॉडी का टेम्परेचर जब बढ़ता है तो ये एक्चुअली क्या करता है, ये उस पैथोजन को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करता है और अपने को वायरल इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट करता है। लेकिन अगर समझो टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ गया तो उसके वजह से नर्वस डैमेज भी हो सकता है। इसीलिए अगर थोड़ा मोड़ा बुखार है तो ठीक है, डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, वो एक दिन में चला जाएगा। लेकिन अगर खांसी वाला बुखार है तो वो वायरल इन्फेक्शन है, फिर डॉक्टर के पास जाओ, क्योंकि बहुत ज़्यादा बुखार हो गई तो फिर आपके इंटरनल ऑर्गन्स डैमेज होने लग जाते हैं। क्यों मैम? क्योंकि आपके बॉडी का टेम्परेचर चेंज होने की वजह से पीएच चेंज हो जाता है, जिसके वजह से एंजाइम एक्टिविटी चेंज हो जाती है। नेक्स्ट इनेट इम्यूनिटी का एग्जाम्पल, ये सब देखो इधर पे कहीं पे भी अभी तक हमने इंजेक्शन या वैक्सीन की बात नहीं की है, ये सब हम हमारी बॉडी में नेचुरली होता है, इसीलिए ये सब किसका एग्जाम्पल है, इनबॉर्न इम्यूनिटी का। नेक्स्ट आता है अक्यूट फेज प्रोटीन, ये भी इनबॉर्न इम्यूनिटी का ही एग्जाम्पल है। इसमें भी हमारी बॉडी में अलग अलग टाइप के प्रोटीन्स रिलीज होते हैं जब भी अपने को इन्फेक्शन होता है। उन प्रोटीन्स के अलग अलग नाम दिए हैं, आपको ये नाम इतना याद रखने की जरूरत नहीं है, कोई एक एग्जाम्पल याद रखो। ये एटीपी क्या करता है, ये अक्यूट फेज प्रोटीन्स, एपीपी क्या करता है, ये अपने बॉडी की रेजिस्टेंस कैपेसिटी बढ़ाता है, टिश्यू इंजरी को प्रिवेंट करता है और अपने बॉडी के अगर कोई सेल्स डैमेज हो गए होंगे तो उसको रिपेयर करने में हेल्प करता है। नेक्स्ट आता है एक्वायर्ड इम्यूनिटी। एक्वायर्ड इम्यूनिटी मतलब क्या होता है, ये आपको मम्मी से नहीं मिलती है, ये पैदा होने से नहीं मिलती है, ये आपको बाहर से एक्वायर करनी पड़ती है। मतलब ये आपको पैदा होते ही नहीं मिलती है, ये आपको एनवायरनमेंट से एक्वायर करनी पड़ती है या डॉक्टर्स ये आपको प्रोवाइड करते हैं। It is the resistance which individually acquires during life, इसको बोलते हैं एक्वायर्ड इम्यूनिटी या अडेप्टिव इम्यूनिटी या स्पेसिफिक इम्यूनिटी। इसमें आपकी बॉडी में एंटीबॉडीज कंपलसरी बनते हैं, ठीक है। तो इसके चार इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स है, <coughs> बोर्ड्स में ये टू मार्क्स के लिए पूछा जाता है।
पहली कैरेक्टरिस्टिक स्पेसिफिसिटी, अपनी बॉडी में जो भी इम्यूनिटी बनती है एक्वायर्ड इम्यूनिटी की वजह से वो स्पेसिफिक होती है। अगर आपने बुखार की गोली खाई है तो उससे आपकी बुखार ही ठीक होगी, आपका लूज मोशन ठीक नहीं होगा। लूज मोशन की गोली खाई है तो सिर्फ लूज मोशन ठीक होंगे, उससे आपका जॉइंट पेन्स नहीं जाएगा। तो अक्वायर्ड इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक होता है, एक टाइप की इम्यूनिटी से एक ही टाइप की बीमारी ठीक होती है। डाइवर्सिटी मतलब क्या होता है, अक्वायर्ड इम्यूनिटी अलग अलग टाइप के पैथोजेंस को पहचान सकता है और हर एक पैथोजन के लिए स्पेसिफिक एंटीबॉडी बना सकता है। डिस्क्रिमिनेशन मतलब क्या होता है, ये खुद के हेल्दी बॉडी सेल्स और बाहर के पैथोजेंस के बीच में डिफरेंस कर सकता है, और जब ये एंटीबॉडी अपनी बॉडी में बनता है तो ये खुद के हेल्दी सेल्स को नहीं मारेगा, ये सिर्फ बाहर के पैथोजेंस को मारेगा। और मेमोरी मतलब क्या होता है, अगर आपके बॉडी में एक बार कोई पैथोजन आ गया तो उसको कैसे मारा था उसकी मेमोरी अपने दिमाग में स्टोर आ जा, हो जाती है, और फिर नेक्स्ट टाइम अगर सेम पैथोजन आपके बॉडी में आया तो उसको मारने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि अपने पास ऑलरेडी मेमोरी स्टोर है कि ये पैथोजन पहले भी आया था तो इसको हमने ऐसे मारा था, तो फिर एक्शन फास्ट होता है, उसको बोलते हैं इम्यूनोलॉजिकल मेमोरी। ठीक है, अभी एक्वायर्ड इम्यूनिटी दो टाइप की होती है, एक एक्टिव एक पैसिव। एक्टिव इम्यूनिटी में क्या होता है, आपकी बॉडी खुद एंटीबॉडी बनाती है। एक्वायर्ड इम्यूनिटी में क्या होता है, इसमें आपकी बॉडी को काम करना पड़ता है, because this is active immunity, तो इसमें आपकी बॉडी को एंटीबॉडी बनाना पड़ता है। पैसिव इम्यूनिटी में क्या होता है, इसमें आपको सब कुछ रेडीमेड मिलता है, इसमें आपको सब कुछ रेडीमेड एंटीबॉडी मिलता है। ठीक है, तो एक्टिव इम्यूनिटी के भी दो टाइप होते हैं, नेचुरल और आर्टिफिशियल। नेचुरल की बात अगर करें तो समझो आपको कोई वायरस इन्फेक्शन हुआ है, खेलते खेलते आप गिर गए, या फिर आपको आ, मतलब नॉर्मली वायरल इन्फेक्शन आपको स्प्रेड हो गया किसी के थ्रू, तो उसके उस टाइम पे आपकी बॉडी में जो एंटीबॉडी बनेगा वो बॉडी बना रही है तो उसको बोलेंगे एक्टिव इम्यूनिटी। और ये नेचुरल वायरस आया है आपकी बॉडी में, कोई इंजेक्शन से नहीं आया है, तो उसको बोलेंगे natural acquired active immunity, natural active acquired immunity, ऐसे आप बोल सकते हो। ठीक है, आर्टिफिशियल में क्या होता है, जैसे चिकन पॉक्स वगैरह होता है, जिस बच्चे को लाइफ में एक भी बार चिकन पॉक्स नहीं आया तो उसको जबरदस्ती इंजेक्शन देके उसकी बॉडी में चिकन पॉक्स बनवाते हैं, क्योंकि ये वायरस अगर आपकी बॉडी में एक बार आ गया तो फिर आपकी बॉडी उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बनाती है। और अगर आपको लाइफ में कभी चिकन पॉक्स इन्फेक्शन नहीं हुआ है तो आगे जाके अगर आपकी बॉडी में इन्फेक्शन हुआ, तब तक अगर आपके बॉडी के इम्यून सेल्स खत्म हो गए या वीक हो गए तो फिर आपकी सीधा डेथ हो जाएगी। इसीलिए जितना हो सके उतना जल्दी चिकन पॉक्स आ जाता है तो अच्छा रहता है, क्योंकि यंग स्टेज पे अपने इम्यून सेल्स एक्टिव होते हैं। ओके, तो आर्टिफिशियल इम्यूनिटी में क्या होता है, इसमें हम बाहर से वायरस लेते हैं in the form of vaccine और इसके अगेंस्ट अपनी बॉडी में एंटीबॉडी बनती है। इस केस में भी बॉडी ने ही एंटीबॉडी बनाया है, इसमें भी बॉडी खुद एंटीबॉडी बना रही है, बस फर्क क्या है, यहाँ पे नेचुरल वायरस आता है, यहाँ पे हम जबरदस्ती वैक्सीन के थ्रू वायरस अपनी बॉडी में डालते हैं। जैसे जब आप कोई पोलियो वायरस वगैरह लेते हो, पोलियो वैक्सीन वगैरह, या कोई इंजेक्शन वाला जब हम वैक्सीन लेके आते हैं, जैसे कोविड का वैक्सीन लिया था, तो आपको बहुत ज़्यादा बुखार आती है।
फर्स्ट डोज जब आप लेते हो तो आपको बहुत ज़्यादा बुखार आती है, इसका मतलब आपकी बॉडी में वो पैथोजन रिएक्ट कर रहा है जिसकी वजह से आपकी बॉडी एंटीबॉडी बना रही है, ठीक है। <coughs> फिर सेकेंड डोज लेने के टाइम पे बुखार नहीं आई, क्योंकि फर्स्ट डोज जब लिया था तो अपने बॉडी के इम्यून सेल्स ने वो मेमोरी स्टोर कर ली थी कि अच्छा ऐसा पैथोजन आया तो इसको ऐसे फाइट करना है, इसीलिए सेकेंड डोज के टाइम पे वो इन्फेक्शन फैलने से पहले ही अपनी बॉडी के इम्यून सेल्स एक्टिवेट हो गए थे, ठीक है। अभी नेक्स्ट आता है अक्वायर्ड इम्यूनिटी। इसमें आपकी बॉडी कुछ नहीं करती है, इसमें आपको सब कुछ रेडीमेड मिलता है। तो पहला आता है example natural passive acquired immunity. इसमें मदर का जो फर्स्ट मिल्क होता है जिसको हम बोलते हैं कोलेस्ट्रम, उस कोलेस्ट्रम में कौन सा एंटीबॉडी होता है? I G A, C A chartered accountant, मतलब आई जी ए। ये आई जी ए एंटीबॉडी बच्चे को मदर से रेडीमेड मिलती है, बच्चे को खुद कुछ नहीं करना पड़ता है। So this is an example of natural passive. इसमें बच्चे को रेडीमेड एंटीबॉडी मिल रहा है नेचुरल सोर्स से, ठीक है, मदर का जो फर्स्ट मिल्क होता है उससे। और आर्टिफिशियल का एग्जाम्पल क्या आता है? समझो आपको किसी कुत्ते ने काटा, ठीक है, और उसके वजह से आपको रेबीज का इन्फेक्शन हो सकता है। अब आपको रेबीज के अगेंस्ट एंटीबॉडी चाहिए तो आपकी बॉडी में ये एंटीबॉडी नहीं मिलेगी। आप ये रेबीज का जो इन्फेक्शन है ये आप हॉर्स में करोगे, फिर हॉर्स की बॉडी में जो एंटीबॉडी मिलेगा वो एंटीबॉडी लेके हम ह्यूमंस में डालेंगे। मतलब हमारी बॉडी में <coughs> ये एंटीबॉडी नहीं बन रही है, हमारी बॉडी में ये एंटीबॉडी हम किसी और एनिमल से बना के फिर अपनी बॉडी में डालते हैं, ठीक है। So this is artificial passive immunity. जैसे स्नेक का सांप, सांप का जहर तोड़ने के लिए उसका ही एंटीविनॉम डालते हैं, क्योंकि अपनी बॉडी में स्नेक के पॉइजन का एंटीबॉडी नहीं बनता है। तो वैसे ही रेबीज का इन्फेक्शन का एक इधर एग्जाम्पल दिया गया है कि अगर अपने को रेबीज इन्फेक्शन हुआ है तो हॉर्स को रेबीज इन्फेक्शन करके उसकी बॉडी में जो एंटीबॉडी <laughs> बनती है वो एंटीबॉडी निकाल के फिर ह्यूमंस को वो इंजेक्ट की जाती है। So this is how artificial passive acquired immunity takes place. तो ये पार्ट वापस से एक बार फास्ट स्पीड में रिपीट करके देखो, आपको चारों टाइप की इम्यूनिटी अच्छे से समझ जाएगी, ठीक है। अभी इधर पे एक क्वेश्चन पूछा गया है, एंटीबॉडीज डिफाइंड एज, एंटीबॉडीज को कैसे डिफाइन करते हैं? मैंने बोला एंटीबॉडी कब बनता है? एंटीजन के रिएक्शन में। और एंटीबॉडी क्या होता है? एक टाइप का protective chemical. Antibody is not a foreign body, इसको एंटीजन बोलते हैं। Certain substances enclosed in lymphocytes, antibody सिर्फ लिम्फोसाइट्स के टाइप का होता है क्या? नहीं। The chemicals produced by micro organism, antibodies micro organism से रिलीज नहीं होती है, हम बनाते हैं antibodies. So it is a large family of protein. मैंने आपको बार बार बोला antibody is a protein chemical जो अपनी बॉडी बनाती है पैथोजन के against. So answer D is the right answer.
Next question, colostrum is the first milk of mother which helps to achieve. Colostrum से अपने बच्चे को कौन सा एंटीबॉडी मिलता है? अभी देखा था अपन ने इधर पे, ये देखो कोलोस्ट्रम से क्या मिलता है? नेचुरल पैसिव एक्वायर्ड इम्यूनिटी। तो क्या आएगा इसका आंसर? Passive acquired immunity. ये देखो natural passive, so option number C is the right answer. यहाँ तक सबको समझा है? चलो आगे कंटिन्यू करते हैं। ऑल राइट, तो अभी इस टॉपिक में देखते हैं सेल्स ऑफ इम्यून सिस्टम के टॉपिक में हमको क्या बताया है। बेसिकली हमारी बॉडी में दो टाइप के सेल्स होते हैं, दो मेन टाइप के सेल्स होते हैं जो अपने इम्यून सिस्टम के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। पहला होता है एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल, दूसरा होता है लिम्फोसाइट्स। अभी देखो ये मैं चीज़ हमेशा से बोलते आती हूँ कि महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड में सब कुछ उल्टा पुल्टा दिया रहता है, जो चीज़ पहले देनी चाहिए वो बाद में देते हैं, जो बाद में देनी चाहिए वो पहले देते हैं। तो जब आप पढ़ोगे इन दोनों टाइप के सेल्स के बारे में तो सबसे पहले हमको पढ़ना है एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल और फिर हम पढ़ेंगे लिम्फोसाइट्स के बारे में। तो चलो ये फ्लो चार्ट है, ये फ्लो चार्ट को देख के आपको सब समझ में आ जाएगा कि एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल क्या काम करता है। एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल का काम है, ये आपके ब्लड में प्रेजेंट होते हैं, ये जो एपीसी वाले सेल है ये आपके ब्लड में प्रेजेंट होते हैं। जैसे ही आपके ब्लड में कोई भी फॉरेन पैथोजन आता है, कोई भी फॉरेन पैथोजन आता है, तो ये एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल सबसे पहले अलर्ट हो जाते हैं। ये एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल इस फॉरेन पैथोजन को <coughs> इस फॉरेन पैथोजन को ये एनगल्फ कर लेते हैं, इस फॉरेन पैथोजन को ये क्या कर लेते हैं, एनगल्फ कर लेते हैं और इसको वो चेक करते हैं, इसका वेरिफिकेशन करते हैं कि ये एंटीजन, ये जो एंटीजन आया है ये कैसे टाइप का एंटीजन है, ये वायरस है, बैक्टीरिया है, इसका क्या रिस्क फैक्टर है, ये कैसे डिजीज कॉज करने वाला है, ये सब कुछ एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल चेक करता है। और जैसे ही इसका चेकिंग हो जाता है, मतलब इसका वेरिफिकेशन हो जाता है, तो अपना एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल क्या करता है, ये इस पैथोजन को अपने सरफेस के ऊपर बिठा देता है। क्या होगा जब ये पैथोजन एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल के सरफेस पे बैठेगा तो उसके वजह से क्या होगा, सिग्नल जाएगा आपके बॉडी के टी हेल्पर सेल्स को। तो जैसे ही एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल ने इस पैथोजन को अपने सरफेस पे प्रोजेक्ट कर दिया, तो इसके वजह से अब आपके ब्लड में जो हेल्दी डब्ल्यूबीसी सेल्स घूम रहे हैं, जो हेल्दी डब्ल्यूबीसी सेल्स घूमते हैं, ये डब्ल्यूबीसी सेल इसके कांटेक्ट में आ जाते हैं। तो एपीसी जो है, ये एपीसी क्या करता है, डब्ल्यूबीसी सेल्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, क्योंकि एपीसी को पता है कि बॉडी में अपने एंटीजन की एंट्री हो चुकी है। तो एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल का काम क्या है, एंटीजन को पकड़ के उसको प्रोसेस करके उसके बारे में पता लगाना कि ये कौन से टाइप का एंटीजन है, और फिर उसके हिसाब से अपने बॉडी के डब्ल्यूबीसी सेल्स को एक्टिवेट करना। तो एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल से सिग्नल मिलता है आपके डब्ल्यूबीसी सेल को। स्पेसिफिकली कौन से डब्ल्यूबीसी सेल को सिग्नल मिलता है, स्पेसिफिकली सिग्नल मिलता है टी हेल्पर सेल्स को, ठीक है।
ओके, अभी आगे जाने से पहले ये देख लेते हैं डब्ल्यूबीसी सेल्स कितने टाइप के होते हैं। तो लिम्फोसाइट्स मतलब क्या होता है? डब्ल्यूबीसी सेल्स। डब्ल्यूबीसी सेल्स दो टाइप के होते हैं। एक फीटस की अगर हम बात करें तो फीटस में ये डब्ल्यूबीसी सेल किधर बनते हैं? आपके लिवर में, हीमोसाइटोब्लास्ट में, बोन मैरो में। और अगर हम अडल्ट्स की बात करें तो अडल्ट्स में भी ये डब्ल्यूबीसी सेल्स बोन मैरो में फॉर्म होते हैं। अभी ये जो डब्ल्यूबीसी सेल्स है, ये इनका फॉर्मेशन का साइट बोन मैरो है, लेकिन इनका मैचुरेशन साइट क्या है, कहाँ पे जाके ये मेच्योर होते हैं? कुछ डब्ल्यूबीसी सेल्स आपके थाइमस ग्लैंड में मेच्योर होते हैं। थाइमस ग्लैंड कुठे असते? आपल्या हार्टच्या मागच्या साइडला, हार्ट के पीछे छोटा सा थाइमस ग्लैंड होता है, वहां पे कुछ सेल्स जाके मेच्योर होते हैं। तो जो सेल्स थाइमस ग्लैंड में मेच्योर होंगे, टी फॉर थाइमस, उन सेल्स को हम बोलते हैं टी लिम्फोसाइट्स, ठीक है। और कुछ सेल्स होते हैं जो आपके स्पेशल लिम्फ नोड्स में मेच्योर होते हैं, जिनको हम बोलते हैं बर्सल साइट <coughs> या पेयर्स पैचेस। यहाँ पे जो सेल मेच्योर होते हैं, ठीक है, ये B for bursal, B for bone marrow. तो कुछ लिम्फोसाइट्स थाइमस में जाके मेच्योर होते हैं, बाकी के लिम्फोसाइट्स आपके बोन मैरो और बर्सल साइट पे मेच्योर होते हैं। ये स्पेशल लिम्फ नोड्स है और उन सेल्स को हम बोलते हैं बी लिम्फोसाइट्स। तो टी लिम्फोसाइट्स थाइमस में मेच्योर हुआ है, बी लिम्फोसाइट बोन मैरो और बर्सल साइट पे मेच्योर हुआ है। अब टी लिम्फोसाइट्स अपने जैसे बहुत सारी डुप्लीकेट कॉपी बनाता है, तो टी लिम्फोसाइट्स के अलग अलग सेल्स को हम बोलते हैं क्लोन्स ऑफ टी लिम्फोसाइट्स। क्या बोलते हैं उसको हम? Clones of T lymphocytes. तो ये देखो, टी लिम्फोसाइट्स क्या कर रहा है, ये हमारी बॉडी को प्रोटेक्शन देने के लिए कोई केमिकल नहीं बनाता है, ये हमारी बॉडी को प्रोटेक्शन देने के लिए अपने जैसे अलग अलग सेल बनाता है। तो टी लिम्फोसाइट से हमको कौन सा इम्यूनिटी मिलता है? Cell mediated immune system. ये फुल फॉर्म याद रखना है, C M I S. T lymphocyte से कौन सा टाइप का इम्यूनिटी मिलता है? Cell mediated immune system. और बी लिम्फोसाइट क्या करता है? <coughs> बी लिम्फोसाइट <coughs> आगे जाके प्लाज्मा सेल बनाएगा और मेमोरी सेल बनाएगा। प्लाज्मा सेल आगे जाके क्या बनाते हैं? एंटीबॉडी। तो बी लिम्फोसाइट्स का कौन सा एंटीबॉडी, कौन सा इम्यून सिस्टम मिलता है? एंटीबॉडी मीडिएटेड इम्यून सिस्टम, या फिर इसको आप ह्यूमोरल इम्यून सिस्टम भी बोल सकते हो, एच आई एस भी बोल सकते हैं, या फिर एंटीबॉडी मीडिएटेड इम्यून सिस्टम भी बोल सकते हैं। फिर से बोलते हो, लिम्फोसाइट्स दो टाइप के होते हैं। कुछ लिम्फोसाइट्स थाइमस ग्लैंड में मेच्योर होते हैं, उसको टी लिम्फोसाइट बोलते हैं, T for thymus, T for T lymphocyte. और कुछ सेल्स बोन मैरो और बर्सल साइट पे मेच्योर होते हैं, तो उसको हम बी लिम्फोसाइट बोलते हैं। टी लिम्फोसाइट अपने बॉडी में एक्शन दिखाने के लिए अपने जैसे बहुत सारे अलग अलग सेल्स बनाते हैं, मतलब वो अपनी अलग अलग कॉपीज बनाते हैं। तो उन कॉपीज की वजह से जो अपने को इम्यून सिस्टम मिलता है, उस इम्यून सिस्टम को हम बोलते हैं सेल मीडिएटेड इम्यून सिस्टम। ये सीईटी में पूछा जाता है। और एंटीबॉडी इम्यून सिस्टम किससे मिलता है? बी लिम्फोसाइट से, क्योंकि बी लिम्फोसाइट सिर्फ दो टाइप के सेल बनाते हैं, प्लाज्मा सेल्स और मेमोरी सेल्स। और प्लाज्मा सेल्स क्या बनाते हैं? एंटीबॉडीज बनाते हैं। तो एंटीबॉडी मीडिएटेड इम्यून सिस्टम।
अब देखो टी लिम्फोसाइट्स के कौन से सेल्स बनते हैं, T helper cell, T killer cell, T suppressor cell और memory T cell. T helper cell का काम क्या होता है, ये अपने पैथोजन को रिकॉग्नाइज करता है कि ये पैथोजन है कैसे टाइप का। अभी जैसे समझो कि अपने कंट्री में कोई छोटा मोटा चोर या ऐसे डाकू वगैरह आ गया है तो उसको पकड़ने के लिए नॉर्मल थ्री स्टार फोर स्टार वाली पुलिस काफ़ी होती है, ठीक है, आ, मतलब सुपरिटेंडेंट पुलिस या आईपीएस ऑफिसर तक आ जाते हैं उस डाकू को पकड़ने के लिए। लेकिन अगर कोई इंटरनेशनल क्रिमिनल है, टेररिस्ट है और उसने पूरे के पूरे स्कूल को हाईजैक कर लिया है, किडनैप कर लिया है, मतलब स्कूल के ऊपर उसने अटैक कर दिया है, बहुत सारे बच्चों की जान खतरे में है, तो सिर्फ पुलिस फोर्स से काम नहीं चलता है, अपने को और ज़्यादा इंटेलिजेंट टीम चाहिए होती है। तो फिर उसके लिए ब्लैक कैट आर्मी वालों को बुलाया जाता है। तो टी हेल्पर सेल्स ना वो यही करते हैं, वो पहले क्रिमिनल को समझते हैं, मतलब एंटीजन को समझते हैं कौन से टाइप का एंटीजन है। अगर वो एंटीजन एक सिंपल टाइप का हुआ तो उसको टी हेल्पर सेल खुद संभाल लेगा, मतलब टी हेल्पर सेल अपने जैसी अलग अलग कॉपीज बनाएगा और उसकी मदद से वो उस पैथोजन को मार देगा। लेकिन समझो अगर कि <coughs> वो एंटीजन दूसरे टाइप का है, कोई स्पेसिफिक वायरस टाइप का है, तो उसके लिए टी हेल्पर सेल मैसेज भेजता है बी लिम्फोसाइट को। बी लिम्फोसाइट से आपके प्लाज्मा सेल्स और मेमोरी सेल्स बनते हैं और फिर प्लाज्मा सेल से आपका एंटीबॉडी बनना चालू होता है। तो टी हेल्पर सेल्स जब अपने क्लोन्स बनाता है तो किलर टी सेल क्या करता है, ये आपके पैथोजन को किल कर देता है। जब आपके पैथोजन को किल करते हैं, आपने देखा होगा जब चोर को शूट आउट करने का ऑर्डर मिलता है तो पहले पुलिस वाले अनाउंसमेंट कर देते हैं कि सब लोग अपने अपने घर के खिड़की दरवाजे बंद कर लो क्योंकि इधर पे शूट आउट होने वाला है, तो किसी भी आम ऑडियंस को गोली ना लगे। तो सारी ऑडियंस घर में छुप जाती है, सिर्फ चोर बाहर रहता है, ठीक है। वैसे किलर टी सेल्स क्या करते हैं, ये सिर्फ आपके पैथोजन को मारते हैं और जो सप्रेसर टी सेल्स है ये बाकी के हेल्दी सेल्स को प्रोटेक्ट कर लेते हैं इंटरफेरॉन के जैसा। और मेमोरी टी सेल्स क्या करते हैं, ये मेमोरी स्टोर करके रखते हैं कि नेक्स्ट टाइम अगर सेम टाइप का पैथोजन आया तो इसको कैसे डील करना है। ये मेमोरी सेल का काम होता है, मेमोरी स्टोर करना। <coughs> बी लिम्फोसाइट्स क्या करते हैं, ये एंटीबॉडीज बनाने में हेल्प करते हैं। एंटीबॉडीज तीन फंक्शन दिखाता है, एग्लूटिनेशन, न्यूट्रलाइजेशन एंड ऑप्सोनाइजेशन। सबसे पहले ऑप्सोनाइजेशन में क्या होता है, आप एंटीजन के साथ एंटीबॉडी को बाइंड करते हो। दिस इज योर एंटीबॉडी, ये उसका फैगोसाइट है जो इस पैथोजन को खाने वाला है और ये आपका पैथोजन है, दिस इज योर एंटीजन. तो ऑप्सोनाइजेशन में हम उस एंटीजन के बाहर एक लेयर बना देते हैं, उस एंटीजन को चारों तरफ से घेर लेते हैं और फिर हम करते हैं अग्लूटिनेशन। अग्लूटिनेशन मतलब क्या होता है, एंटीजन के वॉल को ब्रेक करके उसको क्लॉट कर देना, मतलब एंटीजन की सेल मेम्ब्रेन को डिसॉल्व करके उसका गांठ बना देना, उसको पूरा ब्लॉक कर देना। और फिर बाद में हम उसका करते हैं न्यूट्रलाइजेशन, मतलब इस एंटीजन ने अगर कोई केमिकल छोड़ा होगा, इसने अगर कोई टॉक्सिन सब्सटेंस छोड़ा होगा तो उसके वजह से आपके बाकी के हेल्दी सेल्स को नुकसान ना पहुंचे, इसीलिए हम इसके टॉक्सिसिटी को डिटॉक्सिफाई करते हैं। और वो डिटॉक्सिफाई करने का काम क्या बोलते हैं, न्यूट्रलाइजेशन। तो ऑप्सोनाइजेशन Agglutination and neutralisation. और फाइनली फिर अपना जो एंटीजन रहता है उस एंटीजन को हम डिस्ट्रॉय करके फैगोसाइट्स को दे देते हैं, फैगोसाइट्स उस एंटीजन को ले जाके बॉडी के स्प्लीन में फेंक देते हैं, स्प्लीन से वो एंटीजन बाहर चला जाता है। ठीक है, चलो अभी इस क्वेश्चन का आंसर दो, सॉरी इस क्वेश्चन का आंसर तो क्या आएगा? The cells which produce hole in the plasma membrane of infected cell, ऐसे सेल्स को हम क्या बोलते हैं जो सीधा होल कर देता है। ये देखो इधर पे किलर टी सेल्स कैसे मारते हैं सेल को, ये सीधा सेल की बॉडी में जाके होल कर देते हैं। किसकी मदद से? परफोरिन नाम के केमिकल की मदद से। तो किलर टी सेल्स आपके सेल में होल कर देते हैं, जिसकी वजह से वो सेल का न्यूट्रिशन मेम्ब्रेन ब्लॉक हो जाता है, जिसकी वजह से वो सेल की डेथ हो जाती है। Attack on its own tissues by immune system is prevented by, आपका जो है बॉडी के है, फाइटर सेल्स है वो आपके बॉडी के हेल्दी सेल्स पे अटैक नहीं करते। क्यों? क्योंकि आपके बॉडी के हेल्दी सेल्स को कौन प्रोटेक्ट करता है? Suppressor cells. Lymphokines are produced by, lymphokines मतलब डब्ल्यूबीसी सेल्स कौन बनाता है? Lymphokines are produced by T helper cells. T helper cells अपने क्लोन्स बनाता है ना, killer T cell, suppressor T cell और मेमोरी टी सेल्स। नेक्स्ट आता है वैक्सीनेशन। वैक्सीनेशन कैसे बनता है? आप अपने वायरस या पैथोजन का पैरालाइज्ड वर्जन लेते हो, उसको बोलते हैं वीक वर्जन या फिर एटेन्यूएटेड वर्जन। क्या बोलते हैं उसको? वीक वर्जन या एटेन्यूएटेड वर्जन। अगर आप अपने आंसर में ये वर्ड लिखोगे तो टीचर बहुत ऐसे इंप्रेस हो जाती है क्योंकि ये मेडिकल टर्म है, ठीक है। तो आप अपने पैथोजन का, वायरस हो, बैक्टीरिया हो, जो भी हो, उसका अगर आप पैरालाइज्ड वर्जन लोगे, मतलब वो वायरस 99.9% मरा हुआ है, सिर्फ 0.1% वो जिंदा है, ठीक है। तो आपने अपने पैथोजन को पैरालाइज कर दिया है, उस पैथोजन को जब आप अपनी बॉडी में इंजेक्ट करते हो तो अपनी बॉडी को क्या लगता है, अरे बाप रे बाहर से एंटीजन आया है, तो अपनी बॉडी उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी <coughs> अपनी बॉडी उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बनाना स्टार्ट करती है, जिसकी वजह से अपनी बॉडी का टेम्परेचर वगैरह थोड़ा बढ़ जाता है और अपने को बुखार आता है, पर अपने बॉडी में एटलीस्ट उस वायरस के अगेंस्ट एंटीबॉडी बन जाती है। अभी देखा जाए तो ये वायरस तो पैरालाइज्ड था, तो इसके ऊपर एंटीबॉडी का कुछ असर नहीं होगा, मतलब जितना भी बचा कुचा ये जिंदा रहा होगा वो भी मर जाएगा। लेकिन अपने बॉडी में गोल क्या था, वैक्सीनेशन देके हम करना क्या चाहते थे? आप बोलोगे मैम मरा हुआ वायरस बॉडी में डाल के क्या फायदा, फालतू का रिसोर्सेस वेस्ट क्यों करने का। तो यहाँ पे अपना गोल क्या रहता है, अपना गोल ये नहीं रहता है कि हम वायरस को बॉडी में जिंदा डालें और अपने बॉडी का इम्यून सिस्टम टेस्ट करें। अपना गोल ये रहता है कि अपने को कैसे भी करके अपनी बॉडी में मेमोरी क्रिएट करना है कि ऐसे टाइप का पैथोजन आया तो इसको ऐसे मारो, ऐसे टाइप का पैथोजन आया तो इसको ऐसे मारो। बॉडी में अगर इम्यून सिस्टम पहले से अलर्ट रहेगा कि कौन से पैथोजन को कैसे मारना है, तो जब सच्ची में जिंदा पैथोजन आएगा तो उससे फाइट करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो कम टाइम में ज़्यादा एक्टिविटी दिखाना है तो वैक्सीनेशन करते हैं। जैसे कि आर्मी वालों को जब ट्रेन किया जाता है, जितने भी एनडीए के स्टूडेंट्स हैं जो एनडीए देने वाले हैं आगे जाके, आर्मी वालों को जब ट्रेन किया जाता है तो उनको ना बहुत कड़क से कड़क ट्रेनिंग दी जाती है। क्यों? ऐसा नहीं है कि रोज रोज टेररिस्ट आपकी कंट्री पे अटैक करेगा, लेकिन जब सच में वॉर होता है जब सच में अपने कंट्री के बॉर्डर पे अटैक होता है, वॉर होता है, तो चार चार दिन पाँच पाँच दिन मिलिट्री वालों को पीने को पानी नहीं मिलता है, खाना नहीं मिलता है, फिर भी वो जिंदा रहते हैं। तो उस टाइम पे उतने हार्ड सिचुएशन में सर्वाइव करने के लिए उनको ट्रेनिंग पहले से दी जाती है ना। ऐसा तो नहीं है कि टेररिस्ट अटैक करेंगे उसके बाद तुमको ट्रेनिंग दी जाएगी। हर चीज़ के लिए आपको पहले से मेंटली प्रिपेयर्ड रहना पड़ता है। जैसे एग्जाम्स के लिए पहले से पढ़ना पड़ता है, एक रात पहले पढ़ के कोई टॉप नहीं करता है। तो वैसे ही हमको वायरसेस और पैथोजेंस के लिए पहले से प्रिपेयर्ड रहना है। इसीलिए हम अपनी बॉडी में मेमोरी क्रिएट करने के लिए वैक्सीन लेते हैं, क्योंकि वैक्सीन की वजह से आपकी बॉडी में पैरालाइज्ड वायरस जाएगा तो उससे आपको कुछ नुकसान नहीं है, लेकिन कम से कम आपको आइडिया रहेगा कि अगर पैरालाइज्ड वर्जन इतना खतरनाक है तो जब असली वायरस आएगा तो वो कितना नुकसान पहुंचाएगा। तो अगर आपकी बॉडी में बाद में सेम टाइप का पैथोजन आया तो एटलीस्ट आपको पता रहेगा कि कौन सी टाइप की एंटीबॉडी आपको बनानी है जिसकी वजह से आप इफेक्टिवली फाइट कर सकते हो। वैक्सीनेशन को हमेशा बहुत बार ट्राई किया जाता है, टेस्ट किया जाता है, उसके बाद ही उसको दिया जाता है। वैक्सीनेशन आर 99% सेफ, लेकिन प्रेग्नेंट वुमेन और हार्ट पेशेंट्स को देने से पहले उनका मेडिकल टेस्ट किया जाता है, उसके बाद उनको दिया जाता है। और कभी कभी वैक्सीनेशन थोड़े बहुत साइड इफेक्ट्स होते हैं, बट ज़्यादा कुछ साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं। नेक्स्ट आता है अपना स्ट्रक्चर ऑफ एंटीबॉडी। एंटीबॉडी का स्ट्रक्चर क्यों पढ़ना जरूरी है? क्योंकि इसी से अपने बॉडी में प्रोटेक्शन मिलती है। एंटीबॉडी कौन बनाता है? आपके बी लिम्फोसाइट्स। और एंटीबॉडी क्या है? They are special type of sugar plus protein. Antibody का और एक दूसरा नाम है इम्यूनोग्लोब्यूलिन। क्या नाम है? अच्छा इधर दिया है इम्यूनोग्लोब्यूलिन। इम्यूनो मतलब क्या होता है? ये अपने इम्यून सिस्टम में बनता है। और ग्लोब्यूलिन मतलब क्या होता है? It is a protein structure. तो इसको हम आईजी बोलते हैं। आईजीए हमने पढ़ा है कोलेस्ट्रम में बनता है, आईजीजी प्लेसेंटा से ट्रांसफर होता है। तो ऐसे पांच टाइप के इम्यूनोग्लोबुलिन्स होते हैं, आईजीए, आईजीई, आईजीडी, आईजीएम और आईजीजी। तो ये आप आगे पढ़ोगे आगे मेडिकल स्टडीज में, लेकिन अभी हमने दो पढ़ा है, आईजीए और आईजीजी, ठीक है। तो एंटीबॉडी को हम इम्यूनोग्लोबुलिन्स बोलते हैं। एंटीबॉडी कब बनती है अपनी बॉडी में? जब अपनी बॉडी में कोई एंटीजन एंटर करता है। एंटीबॉडी कौन बनाता है? Plasma cells. This is CET question. Plasma cells किधर से आए? बी लिम्फोसाइट से। Now one very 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 important question कि एंटीबॉडी बनाने की स्पीड कितनी है। तो production of antibody is very fast. 2000 molecules of antibodies are formed per second. तो यहाँ पे आप इस चार्ट में लिख लो, <coughs> एक सेकेंड में कितने एंटीबॉडी मॉलिक्यूल्स बनते हैं? 2000 antibody molecules are formed per second. एक सेकेंड में 2000 एंटीबॉडी मॉलिक्यूल्स बनते हैं, मतलब सोचो कितनी ज्यादा स्पीड होती होगी, ठीक है। ओके हम्म तो एंटीबॉडी का स्ट्रक्चर देखो, एक वाई शेप जैसा स्ट्रक्चर है। अभी इसमें याद क्या क्या रखना है, टोटल चार प्रोटीन चेन से बनता है ये, वन टू थ्री फोर। इसमें चारों प्रोटीन चेन्स है, चारों चेन्स आपस में कैसे कनेक्टेड है? डाइसल्फाइड बॉन्ड की मदद से कनेक्टेड है। इसमें से जो दो बड़ी चेन्स है उनको हैवी चेन बोलते हैं और दो छोटे चेन्स है उनको लाइट चेन बोलते हैं। चारों चेन्स आपस में डाइसल्फाइड बॉन्ड की मदद से कनेक्टेड है और ये चारों चेन्स दो रीजन्स में डिवाइडेड है।
इसका एक कांस्टेंट रीजन रहता है, एक वेरिएबल रीजन रहता है। See, this is constant region of heavy chain, this is constant region of light chain and this is the variable region of both the heavy and light chains. अब ये वेरिएबल रीजन का क्या काम होता है, समझो आपकी बॉडी में अलग अलग टाइप का एंटीजन आने वाला है, तो हर बार आप पूरा का पूरा एंटीबॉडी नहीं बदलोगे, आप एंटीबॉडी का सिर्फ वेरिएबल वाला रीजन बदल दोगे तो एक ही एंटीबॉडी से आपका सब काम हो जाएगा। जैसे कि समझो इसकी बात करती हूँ मैं, अभी मेरे पास ये दो टाइप कलर के मार्कर्स हैं, ठीक है। मार्कर का बॉडी सेम है क्योंकि दोनों का ब्रांड सेम है। अगर मेरे पास एक समझो इस मार्कर का इंक खत्म हो गया है और इस मार्कर का ढक्कन गुम गया है, तो मैं क्या कर सकती हूँ, इसका इंक इवेपोरेट ना हो जाए इसीलिए मैं ये मार्कर तो खत्म हो गया है ना, तो मैं टेम्पररी इस मार्कर का ढक्कन यूज कर सकती हूँ इसको प्रोटेक्ट करने के लिए, और इसका लॉक एकदम परफेक्ट हो जाएगा क्योंकि दोनों सेम ब्रांड का है। तो वैसे ही एंटीबॉडीज के केस में भी होता है, एंटीबॉडीज का base is same, antibody structure का ये जो नीचे वाला बेस है ये सेम है, हम सिर्फ ऊपर का वेरिएबल रीजन बदल देते हैं। ये वेरिएबल रीजन आपके एंटीजन के अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं और इसको हम एंटीजन के साथ बाइंड करने में <coughs> हेल्प कर सकते हैं। तो अपने एंटीबॉडी का जो वेरिएबल रीजन होता है, ये देखो ये अपना एंटीबॉडी है, इसका जो वेरिएबल रीजन होता है उसको बोलते हैं पैराटोप, और ये अपना वायरस है, this is our virus, this is our antigen. तो एंटीजन के ऊपर जो रिसेप्टर्स होते हैं इसको बोलते हैं एपिटोप, और एंटीबॉडी के साइट को बोलते हैं paratope. This is called paratope, this is called epitope. तो जब आपका एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स बनता है तो there is actually bonding between paratope and epitope, ये नाम याद रखना है। एंटीबॉडी के ये वाला जो रीजन है, एंटीबॉडी का ये वाला जो रीजन है इसको बोलेंगे पैराटोप, और एंटीजन के इस रीजन को बोलेंगे एपिटोप। तो जब आपका एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स बनता है तो ये एक्चुअली एपिटोप और पैराटोप के बीच का कॉम्प्लेक्स है। एपिटोप एपिटोप एंड पैराटोप के बीच का कॉम्प्लेक्स बनता है। This is how your antigen antibody interaction takes place. बस इतना याद रखना है। ये डायग्राम इंपॉर्टेंट है, ये बोर्ड में पूछा जा सकता है। और हर एक एंटीजन के लिए एक स्पेसिफिक एंटीबॉडी होती है, पर आप एंटीबॉडी का सिर्फ वेरिएबल रीजन वाला पार्ट बदलते हो। क्या बदलते हो? वेरिएबल रीजन वाला पार्ट। पूरा का पूरा एंटीबॉडी बदलने की जरूरत नहीं है, उसका वेरिएबल वाला पार्ट बदल देंगे। तो देखो ये भी रेड कलर का है, ये भी रेड कलर का है, लेकिन इसका एंटीजन अलग है और इसका एंटीजन अलग है। तो आपका एंटीजन कैसे बॉन्डिंग दिखाता है? लॉक एंड की मेथड में बॉन्डिंग दिखाता है। तो that is antigen antibody complex, ठीक है, ओके।
जब आप एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शंस पढ़ते हो तो उसको हम बोलते हैं serology. So this is again one of the important thing. अपने ब्लड सेल्स के ऊपर भी एंटीजन प्रेजेंट होते हैं, but these are not foreign antigens, क्योंकि ये अपने बॉडी में प्रेजेंट है। नहीं तो आप बोलोगे मैम अपने ब्लड सेल में एंटीजन है, मतलब अपन पैदा ही पैथोजन के साथ होते हैं। नहीं, एंटीजन अपने ब्लड सेल के ऊपर जो प्रेजेंट होते हैं वो अपने इनबॉर्न एंटीजन होते हैं, वो सिर्फ एक टाइप के रिसेप्टर्स होते हैं जिसकी मदद से हम ब्लड ग्रुप डिस्कवर कर सकते हैं। तो इसमें आपको इस पैराग्राफ में क्या याद रखना है, आर एच ब्लड ग्रुप और एबीओ ब्लड ग्रुप क्या होता है वो हम पढ़ने वाले हैं। बाकी सारे अलग अलग टाइप के ब्लड ग्रुप है डिपेंडिंग अपॉन डिफरेंट डिस्कवरीज, तो इसके ऊपर आपको अभी नहीं पढ़ना है। अभी सिर्फ R H blood group, ABO sorry R H blood group और एबीओ ब्लड ग्रुप के बारे में हम पढ़ेंगे। ए, बी और ओ ब्लड ग्रुप किसने डिस्कवर किया था? कार्ल लैंडस्टीनर ने डिस्कवर किया था 1900 में। बाद में A B blood group discover किया कार्ल लैंडस्टीनर के दो स्टूडेंट डिकास्टेलो और स्टर्ली में, स्टर्ली ने 1902 में। इसलिए लैंडस्टीनर को नोबेल प्राइज अवार्ड किया गया था क्योंकि उन्होंने ह्यूमन ब्लड ग्रुप जैसी बहुत ही नई चीज डिस्कवर करके हमको बताई थी। ब्लड ग्रुप हम कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं? With the help of antigen present on our red blood cells. तो अपने ब्लड सेल्स के ऊपर अलग अलग टाइप के एंटीजन्स होते हैं जिसके बेसिस पे हम बता सकते हैं कि अपना blood group A blood group है या बी ब्लड ग्रुप है। और आर एच फैक्टर की मदद से हम ये बताते हैं कि अपना ब्लड ग्रुप पॉजिटिव है या नेगेटिव है। तो देखो, अगर आपके ब्लड ग्रुप के ऊपर ए एंटीजन है तो आपका ब्लड ग्रुप ए हो जाएगा, ए एंटीजन की वजह से ए ब्लड ग्रुप। अगर ब्लड ग्रुप में ए एंटीजन है तो आपके प्लाज्मा में उसका अपोजिट वाला एंटीबॉडी रहता है, ताकि ये दोनों आपस में रिएक्ट ना करें, क्योंकि अगर ये आपस में ही रिएक्ट करेंगे तो आप पैदा होने से पहले ही मर जाओगे, क्योंकि आपके ब्लड का एंटीजन और आपके ब्लड का एंटीबॉडी दोनों आपस में क्लॉटिंग कर रहे हैं। इसीलिए अपने ब्लड के ऊपर जो एंटीजन होता है उसका अपोजिट एंटीबॉडी अपने प्लाज्मा में प्रेजेंट रहता है, ताकि ये आपस में रिएक्ट ना करे। सेम अगर बी एंटीजन है तो ए एंटीबॉडी रहेगा, ठीक है। और अगर <clears throat> आपके पास दोनों टाइप का एंटीजन है तो आपके पास एक भी एंटीबॉडी नहीं रहेगा, क्योंकि एक भी एंटीबॉडी हुआ तो उस वो रिएक्ट कर सकता है। ऐसे ब्लड ग्रुप को बोलते हैं ए बी ब्लड ग्रुप। और अगर आपके पास एक भी एंटीजन नहीं है तो आपके पास दोनों एंटीबॉडी रहेगा, और ऐसे ब्लड ग्रुप को बोलते हैं ओ ब्लड ग्रुप या zero blood group, because they don't have any antigen, ठीक है। तो इसमें से यूनिवर्सल डोनर की अगर बात करें तो यूनिवर्सल डोनर आपका ओ ब्लड ग्रुप आता है, और यूनिवर्सल एक्सेप्टर की बात करें तो A B is your universal acceptor, ये उसका जीनोटाइप है, A blood group, B blood group, A B blood group and O blood group, बस इतना ही याद रखना है, ठीक है। आर एच फैक्टर क्या होता है? रीसस नाम के एक मंकी के ऊपर रिसर्च चल रही थी जिसमें पाया गया कि इसके पास एक स्पेशल टाइप का एंटीजन है, और उस स्पेशल टाइप के एंटीजन के वजह से आपका ब्लड ग्रुप जो है वो पॉजिटिव और नेगेटिव हो जाता है। तो अगर किसी के ब्लड में आर एच फैक्टर को हम डी एंटीजन भी बोलते हैं, और ये रीसस मंकी में डिस्कवर हुआ था, इसीलिए इसका नाम आर एच फैक्टर रख दिया। आर एच फैक्टर जिस पर्सन के पास प्रेजेंट रहता है उसको बोलते हैं आर एच पॉजिटिव। जैसे मेरा ब्लड ग्रुप है ए पॉजिटिव, तो मैं आर एच पॉजिटिव हूँ, मेरे पास आर एच फैक्टर है।
और जिस पर्सन के पास आर एच फैक्टर नहीं होता है, डी एंटीजन नहीं होता है, तो उस पर्सन को बोलते हैं आर एच नेगेटिव। तो ओ पॉजिटिव और ओ नेगेटिव में से सबसे ज्यादा यूनिवर्सली एक्सेप्टेड कौन सा ब्लड ग्रुप है? ओ नेगेटिव, ठीक है। अभी इधर देखो, आर एच फैक्टर की वजह से ना एक बहुत ही खतरनाक बीमारी होती है छोटे बच्चों को, फीटस को। उस बीमारी का नाम है एरिथ्रोब्लास्टोसिस फीटालिस। इसमें क्या होता है, आपका फीटस बड़ा होने से पहले उसके रेड ब्लड सेल्स डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, जिसके वजह से फीटस का अबॉर्शन हो जाता है और फीटस मर जाता है। इस बीमारी को हम haemolytic disease of newborn भी बोलते हैं। तो इसमें होता क्या है कि समझो आपका आर एच पॉजिटिव फादर है और आर एच नेगेटिव मदर है, ठीक है। अगर इस केस में माँ जब प्रेग्नेंट होगी, दिस इज फर्स्ट प्रेगनेंसी, तो फर्स्ट प्रेगनेंसी के टाइम पे क्या होता है, अपोजिट ब्लड ग्रुप है, टेक्निकली इधर पे रिएक्शन होना चाहिए था, पर फर्स्ट प्रेगनेंसी में रिएक्शन नहीं होता है। <coughs> फर्स्ट प्रेगनेंसी सेफ रहती है, <coughs> ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम कब होती है, जब ये बच्चा पैदा हो जाता है, फर्स्ट प्रेगनेंसी की जब बेबी डिलीवरी हो जाती है, तो बाहर जाते जाते बच्चे का एमनियोटिक कैविटी, एमनियोटिक सैक जो रहता है वो एमनियोटिक सैक फट जाता है। उसकी वजह से बच्चे का थोड़ा सा ब्लड मदर की बॉडी में रह जाता है और फिर मदर को पता चलता है, अरे बाप रे, नौ महीने तक मैं अपने बॉडी में दूसरा ब्लड ग्रुप का बच्चा पाल रही थी, मतलब अपने हस्बैंड के ब्लड ग्रुप वाला बच्चा पाल रही थी। तो अब मदर की बॉडी क्या करती है, इस पर्टिकुलर एंटीजन के अगेंस्ट वो एंटीबॉडी बना के रेडी रखती है। तो अब मदर के बॉडी में आपके पॉजिटिव ब्लड ग्रुप के अगेंस्ट एंटीबॉडी रेडी है, तो ये एंटीबॉडी क्या करेगी, जब मदर की सेकेंड प्रेगनेंसी होगी और अगर उस बार वापिस से आपका पॉजिटिव ब्लड ग्रुप वाला बच्चा है, तो फिर मदर के पास जो रेडीमेड एंटीबॉडी है ये इस फीटस को मार देगी। और <coughs> इस बीमारी को बोलते हैं हीमोलिटिक डिजीज ऑफ न्यूबॉर्न या एरिथ्रोब्लास्टोसिस फीटालिस। मतलब इसमें हमने क्या किया, एरिथ्रो मतलब रेड ब्लड सेल को ब्लास्ट कर दिया, ब्रेक कर दिया, किसके रेड ब्लड सेल्स को, फीटस के सेल्स को। तो इसको बोलते हैं एरिथ्रोब्लास्टोसिस फीटालिस। ये आपके बोर्ड्स में पूछा जाता है। अभी बहुत सारे बच्चे पूछेंगे कि मैम इसमें से बच्चे को बचाने का कोई चांस नहीं है क्या? है, अगर आप इस मदर को एंटी आर एच एंटीबॉडी दोगे तो आपका ये फीटस बच सकता है, क्योंकि आप इस एंटीबॉडी को न्यूट्रलाइज कर रहे हो। तो अगर आपका सेकेंड प्रेगनेंसी वापस पॉजिटिव ब्लड ग्रुप वाले के साथ होगा, बच्चे के साथ, तो भी वो नहीं मरेगा, क्योंकि आपने मदर को एंटी आर एच एंटीबॉडी दे दिया है। मतलब मदर ने जो एंटीबॉडी बनाया, आपने उसका एंटीबॉडी बनाया, उसको मार दिया, नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव। वैसे अभी इधर पे बहुत सारे बच्चे पूछेंगे कि मैम अगर मदर पॉजिटिव होगी और फादर नेगेटिव होगा तो ऐसा रिएक्शन होगा क्या? तो कुछ कुछ केसेस में होता है और कुछ कुछ केसेस में नहीं होता है, क्योंकि मदर के पास <coughs> क्योंकि मदर के पास आर एच फैक्टर है और फीटस के पास आर एच फैक्टर नहीं है। आर एच फैक्टर नहीं है तो रिएक्शन जल्दी नहीं होगा, ठीक है। मतलब अगर ये बच्चा नेगेटिव ब्लड ग्रुप वाला हुआ तो ये सेम रिएक्शन होगा क्या? कुछ केसेस में होता है, कुछ केसेस में नहीं होता है। लेकिन अगर फादर पॉजिटिव और मदर नेगेटिव है तो हंड्रेड परसेंट आपको एच डी एन वाला बीमारी का केस देखने को मिल सकता है।
इसीलिए प्रेगनेंसी करने से पहले हस्बैंड और वाइफ दोनों को अपना ब्लड चेकअप कराना चाहिए। अगर फादर पॉजिटिव ब्लड ग्रुप वाला है और मदर नेगेटिव ब्लड ग्रुप वाली है तो फिर आपको एंटी आर एच एंटीबॉडी पहले से ही लेना चाहिए गायनेकोलॉजिस्ट को कंसल्ट करके, ठीक है। चलो, इम्यूनोग्लोबुलिन शॉर्ट चेन्स को हम क्या बोलते हैं? शॉर्ट चेन जो छोटे छोटे चेन्स होते हैं उनको बोलते हैं लाइट चेन, यानी कि L chains. One of the antibody does not have placental barrier. कौन सा एंटीबॉडी ऐसा है जो प्लेसेंटा के थ्रू फीटस में जाता है? पीजी, प्लेसेंटा आईजीजी। ये तो कोलेस्ट्रम से मिलता है ना, और ये दो एंटीबॉडीज के बारे में अभी हमने पढ़ा ही नहीं है। Which is the second line of defence? First line of defence is our skin barriers. Skin अपना फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है। उसके बाद आपकी बॉडी में पैथोजन जब घुस जाता है तो आपकी बॉडी में स्वेलिंग होती है, इन्फ्लेमेशन होता है और फिर फैगोसाइटोसिस होता है। <coughs> So B is the second line, skin is the first line of defence. Body temperature, pH and body secretion, ये सब कैसा काम करते हैं? बॉडी का टेम्परेचर और पीएच चेंज हो रहा है, तो ये सब फिजियोलॉजिकल बैरियर है। The hinge in the antibody molecule is, ये देखो, ये आपका लॉन्ग चेन है, ये आपका शॉर्ट चेन है, ठीक है। तो यहाँ पे जो हिंज प्रेजेंट है, it is the region holding arms and stems of antibody. ये आपका आर्म्स है, ये आपका स्टेम है। तो हिंज रीजन क्या करता है? हिंज रीजन क्या करता है? ये अपने एंटीबॉडी का आर्म और स्टेम होल्ड करता है। So option number B is the right answer. Ma'am D क्यों नहीं आएगा? क्योंकि लाइट चेन और हैवी चेन को साथ में पकड़ के रखने के लिए हिंज की जरूरत नहीं होती है, यहाँ पे डाइसल्फाइड बॉन्ड्स आएगा आंसर, ठीक है। चलो कॉमन ह्यूमन डिजीजेस के बारे में देखते हैं। इसका मैं आपको डायरेक्ट चार्ट बता देती हूँ जिससे आपको मेमोरी में अच्छे से और रिवीजन करने के टाइम पे हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। चलो बढ़ते हैं। तो चलो अभी देखते हैं इसमें क्या बताया गया है। कॉमन ह्यूमन डिजीजेस की अगर हम बात करें तो डिजीजेस दो टाइप की होती है, एक कंजेनाइटल और एक अक्वायर्ड डिजीज। कंजेनाइटल डिजीज क्या होता है? जो बच्चे के साथ पैदाइशी प्रेजेंट होता है, मतलब वो किसी टाइप का मेटाबॉलिक डिसऑर्डर हो सकता है या जेनेटिक एबनॉर्मेलिटी हो सकता है। लेकिन अभी मॉडर्न रिसर्च के वजह से हम इनबॉर्न डिजीजेस को भी जीन थेरेपी की मदद से ठीक कर सकते हैं, इसके ऊपर रिसर्च चालू है। अगर हम एक्वायर्ड डिजीज की बात करें तो एक्वायर्ड डिजीज कब होती है? बच्चे के पैदा होने के बाद। एक्वायर्ड डिजीजेस दो टाइप के होते हैं, communicable and non communicable. Communicable disease को हम कंटेजियस डिजीज बोलते हैं या इन्फेक्शियस डिजीज बोलते हैं, जो छूने से फैल सकती है, जैसे कि <coughs> मलेरिया एंड अदर डिजीज। ये डिजीज आपके कम्युनिकेबल डिजीजेज होते हैं। और नॉन कम्युनिकेबल डिजीज क्या होते हैं? जो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली किसी पर्सन के कॉन्टैक्ट में आके ये फैल नहीं सकती है, जैसे कि कैंसर, पार्किंसंस डिजीज, ये सारे डिजीजेस आपके नॉन कम्युनिकेबल डिजीज होते हैं। डेफिशिएंसी डिजीज, ठीक है। कम्युनिकेबल डिजीज के मतलब जिस पैथोजन की वजह से कम्युनिकेबल डिजीज होता है उस पर्टिकुलर फॉरेन पार्टिकल को हम पैथोजन बोलते हैं। और ऐसे आपको अलग अलग डिजीजेस बताए गए हैं, ठीक है। There are many different pathogens जो किसी वेक्टर के थ्रू आपके बॉडी में इन्फेक्शन स्प्रेड करते हैं। देखो, कुछ कम्युनिकेबल डिसीजेस होती है जो डायरेक्ट इन्फेक्शन स्प्रेड करती है और कुछ कम्युनिकेबल डिसीजेस किसी वेक्टर <coughs> किसी वेक्टर के थ्रू अपनी बॉडी में इन्फेक्शन स्प्रेड करती है। तो जिस पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म की मदद से अपनी बॉडी में ये इन्फेक्शियस डिजीजेस होते हैं उस पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म को हम वेक्टर बोलते हैं, ठीक है। पैरासाइट मतलब क्या होता है? जो लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी में रह के उसकी बॉडी को खोखला करता है। पैरासाइट दो टाइप के होते हैं, एक्टोपैरासाइट और एंडोपैरासाइट। इसका अगर पूछा तो सिर्फ एग्जाम्पल पूछेंगे। एक्टोपैरासाइट का एग्जाम्पल है बेडबग। एक्टोपैरासाइट आपकी बॉडी के बाहर से रह के आपको नुकसान पहुंचाता है, या आपकी बॉडी के अंदर नहीं रहता, जैसे खटमल या जुआ, जो लाइस होते हैं ये आपकी बॉडी के बाहर रह के आपको नुकसान पहुंचाते हैं, खून चूसते हैं। और एंडोपैरासाइट्स क्या होते हैं? ये आपकी बॉडी के अंदर रह के आपकी बॉडी को नुकसान पहुंचाते हैं, जैसे प्लास्मोडियम मलेरिया के केस में जो होता है <coughs> ये आपकी बॉडी के अंदर जाके आपकी बॉडी को नुकसान पहुंचाता है। तो अभी आपको जो अलग अलग टाइप के डिजीजेस दिए गए हैं उसका मैंने चार्ट बनाया है, क्योंकि अगर आपको एग्जाम में पूछा तो भी पॉजिटिव एजेंट पूछते हैं कि मलेरिया कौन से पॉजिटिव एजेंट की वजह से होता है, उसका वेक्टर क्या है, मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या है, उसके सिम्टम्स क्या है, उसको कैसे डायग्नोज कर सकते हो। तो डायग्नोसिस के लिए तो सिर्फ आपको ये याद रखना है और एचआईवी याद रखना है, और ट्रीटमेंट के लिए कौन सा ड्रग्स यूज करते हो। बाकी प्रिवेंशन तो सबका ऑलमोस्ट सेम ही है। अभी इसमें से भी अगर आप बोलोगे कि मैम सिर्फ थोड़ा सा ही बताओ कि क्या पढ़ के जाए, तो पॉजिटिव एजेंट कंपलसरी सबका पढ़ो, सबका वेक्टर कंपलसरी पढ़ो, ट्रीटमेंट कंपलसरी पढ़ो, ये तीन चीजें तो आपको ऑप्शन में रखनी ही नहीं है, ठीक है। तो अगर हम मलेरिया की बात करें तो सबसे पहली बात, मलेरिया मच्छर के वजह से नहीं होता है। मलेरिया <coughs> एक प्रोटिस्टा के वजह से होता है और वो प्रोटिस्टा का नाम है प्लास्मोडियम। बस ये प्लास्मोडियम डायरेक्टली अपनी बॉडी में नहीं जाता है, इसको बॉडी के अंदर डालने के लिए हम मच्छर की हेल्प लेते हैं। तो मच्छर के वजह से मलेरिया नहीं होता है, मच्छर मलेरिया के पैरासाइट को सिर्फ ट्रांसफर करने का काम करता है। तो मच्छर इज लाइक द पोस्टमैन, पर एक्चुअल प्रॉब्लम आपके चिट्ठी में है, यानी आपके प्लास्मोडियम में है। मलेरिया सिर्फ इस प्लास्मोडियम को अपने बॉडी में इंट्रोड्यूस कराता है, मतलब मच्छर सिर्फ आपके बॉडी में इस प्लास्मोडियम को इंट्रोड्यूस कराता है। तो प्लास्मोडियम के भी चार स्पीशीज होते हैं, Plasmodium vivax, Plasmodium malaria, Plasmodium ovale और प्लास्मोडियम फैल्सीपैरम। इसमें से ये चारों के नेम्स आपको पूछे जा सकते हैं बोर्ड एग्जाम में और सीईटी में, और इसमें से सबसे ज्यादा खतरनाक कौन सा होता है वो आपको पूछा जा सकता है। तो फोर टाइप्स में से प्लास्मोडियम फैल्सीपैरम सबसे ज्यादा खतरनाक है, ये अफ्रीका में पाया जाता है, इसकी वजह से लोगों की डेथ हो जाती है। और बाकी जो तीन टाइप के मलेरिया है उनसे इतना ज्यादा नुकसान नहीं होता है, ठीक है। और ये मलेरिया कैसे ट्रांसमिट होता है अपने बॉडी में? मच्छर की मदद से। कौन से मच्छर की मदद से? इसका नाम पूछा जाता है फीमेल एनोफिलिस।
अभी आप बोलोगे मैम मेल मच्छर की मदद से क्यों नहीं होता, फीमेल के मच्छर की वजह से ही कैसे फैलता है? तो बच्चों फीमेल मस्कीटो खून चूसती है और मेल मस्कीटो प्लांट का फ्लूइड खाते हैं। Male mosquitoes are vegetarian, female mosquitoes are non vegetarian. तो फीमेल मस्कीटो सिर्फ एनिमल का ब्लड सक करती है, इस वजह से फीमेल मस्कीटो के थ्रू ही आपको ऐसे वेक्टर बॉर्न डिजीज होते हैं, ठीक है। अभी ये कैसे बॉडी में स्प्रेड होता है? मस्कीटो की सलाइवरी ग्लैंड से ये अपने स्किन में एंटर करता है, फिर अपनी स्किन से ये अपने लिवर में जाता है और लिवर में जाके सीधे ये आरबीसी के अंदर घुस जाता है और <clears throat> आरबीसी के अंदर ये अपना मल्टीप्लिकेशन करता है। इसके सिम्टम्स क्या है मलेरिया में? हर आठ आठ घंटे में आपको बुखार आती है और जब भी बुखार आती है तो बॉडी कांपने लग जाती है, वॉमिटिंग होता है, जॉइंट पेन्स होता है, अल्ट्राल्जिया मतलब जॉइंट पेन्स। इसमें आपको <coughs> आपके यूरिन में ब्लड दिखाई देगा या फिर आरबीसी ब्रेकडाउन होने की वजह से एकदम येलो कलर का यूरिन निकलता है, वो बिलीरुबिन बिलीवर्डिन की वजह से होता है। और आपके लिवर में बहुत ज़्यादा स्वेलिंग आ जाती है, हिपैटो मतलब लिवर, मेगाली मतलब स्वेलिंग, ठीक है। इसको हम कैसे टेस्ट करते हैं? ब्लड सैंपल की मदद से इसको हम टेस्ट कर सकते हैं, पीसीआर टेक्निक की मदद से टेस्ट कर सकते हैं। मलेरिया को ठीक करने के लिए कौन से केमिकल ड्रग्स यूज किए जाते हैं? एसीटी। एसीटी मतलब क्या होता है? आर्टीमेसिनिन बेस्ड कॉम्बिनेशन थेरेपी, यानी अलग अलग टाइप के केमिकल थेरेपी यूज किए जाते हैं। उसमें से ये नाम याद रखो, ये आपको लास्ट पीवाईक्यू में पूछा गया था, ठीक है। मलेरिया से बचने का तरीका क्या है? मच्छरों से दूर रहो। मच्छर से दूर कैसे रह सकते हैं? मच्छरदानी लगाओ, मस्कीटो नेट या ओडोमोस लगाओ, मस्कीटो रिपेलेंट क्रीम। अपने आजू बाजू में पानी मत जमा होने दो, क्योंकि जमे हुए पानी में मच्छर अंडा देता है। और आ, मलेरिया मस्कीटोज को कंट्रोल करने के लिए साइंटिस्ट लोगों ने एक स्पेसिफिक टाइप का फिश बनाया था, बायो इंजीनियर किया था, और उस फिश का नाम है गंबूसिया फिश। ये फिश का नाम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये मच्छर के अंडे को खाती है, जिसके वजह से जहाँ पे भी गंदा पानी जमा होता है तो वहाँ पे हम ये गंबूसिया फिश छोड़ देते हैं, जिसके वजह से सारे मच्छर के अंडे मर जाते हैं। नेक्स्ट आता है अमीबियासिस। अमीबियासिस क्या होता है? आपके पेट में <coughs> छोटे छोटे वर्म्स हो जाते हैं और उसके वजह से आपको लूज मोशंस हो जाते हैं। तो ये कौन से प्रोटिस्टा के वजह से होता है? एंटअमीबा हिस्टोलिटिका। ये नाम आपको कंपलसरी याद होना चाहिए। ये किसी वेक्टर के थ्रू नहीं जाता है, ये गंदे खाने के वजह से या हाथ वगैरह गंदा रहेगा, आप जस्ट खेल के आए हो, मिट्टी में खेल के आए हो और आपने उसी हाथ से कुछ खा लिया, तो उस मिट्टी में अमीबियासिस होता है, अमीबियासिस के स्पोर्स होते हैं जो आपकी बॉडी में जाके मैच्योर हो सकते हैं। तो या आपके पॉटी या आपके फूड के थ्रू आपके बॉडी में ट्रांसमिट हो सकते हैं। आप पॉटी करके आए और आपने हाथ नहीं धोया और कुछ खा लिया, तो उसके वजह से भी आपको ये देखने को मिल सकता है कि अमीबियासिस पास हो गया है बॉडी में। इसके वजह से अपने को लूज मोशंस होता है, पेट एकदम फूगा फूगा लगता है, हैवी हैवी लगता है, और इसमें भी लिवर, लिवर की स्वेलिंग होती है, क्योंकि अमीबियासिस के जो आपके ये होते हैं एग्स होते हैं वो लिवर में जाके मैच्योर होते हैं। इसको हम स्टूल सैंपल से टेस्ट कर सकते हैं और इसको ठीक करने के लिए मिट्रा मेट्रोनिडोजोल एंड टीनिडाजोल दिया जाता है। साफ खाना, साफ पानी, खुद को साफ सफाई रखो तो अमीबियासिस से बच सकते हो। नेक्स्ट आता है एस्कैरियासिस में क्या आता है? ये राउंड वर्म इन्फेक्शन है। एस्कैरिस लुम्ब्रिकॉइडिस, ये किसी वेक्टर के वजह से नहीं होता है, ये भी गंदे खाने और गंदे पानी के कांटेक्ट में आने से होता है। इसमें आपका स्टमक डिस्कम्फर्ट होता है, मतलब पेट दर्द वगैरह होगा, लूज मोशंस होगा, उल्टी आती है, आपके स्टूल्स में, पॉटी में व्हाइट कलर के छोटे छोटे जिंदा वर्म्स देखे जाते हैं, बहुत ज़्यादा पेट दर्द होता है। इसमें आपके अगर लंग्स में ये वर्म्स चले गए तो आपको निमोनिया भी हो सकता है, न्यूमोनाइटिस, और आपको एलर्जिक रिएक्शन भी देखने को मिल सकता है, यानी आपके ब्लड में इओसिन का भी कॉन्सेंट्रेशन बढ़ सकता है। Eosin are nothing but our defensive cells. याद है चैप्टर नंबर एट में हमने पढ़ा था ग्रैन्युलोसाइट्स। ओके, इसको हम स्टूल सैंपल की मदद से डिटेक्ट कर सकते हैं। इसको ट्रीट करने ट्रीट करने के लिए हम एंटी वर्म ड्रग्स लेते हैं, यानी एंटी हेलमिंथिक ड्रग्स, जैसे कि पिपराजीन, मेबेंडाजोल, लिवामिसोल, पायरेंटाल। और इसको इससे बचना है तो साफ खाना पानी पियो, साफ जगह पे रहो। नेक्स्ट आता है फिलेरियासिस, इसको बोलते हैं हत्ती रोग। इसके ऊपर क्वेश्चन आने के चांसेस रहते हैं। ये किसके वजह से होता है? ये भी एक टाइप का वर्म इन्फेक्शन है। आप लोग को दिखाई दे रहा है ना ठीक से? एक मिनट, हाँ ब्राइटनेस कम है ना। हाँ दिखाई तो दे रहा है ठीक से। ये नोट्स मैं ऐप पे भी अपलोड कर दूंगी, तो आप लोग ऐप से डायरेक्ट ये नोट्स डाउनलोड कर सकते हो, तो आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। तो फिलेरियासिस जिस वर्म के वजह से होता है उस वर्म के अलग अलग स्पीशीज है, जैसे Wuchereria bancrofti, Brugia malayi and Brugia timori. ये कैसे पास होता है बॉडी में? मस्किटोज की मदद से, स्पेशली कौन सा मस्किटो? क्यूलेक्स मस्किटो की मदद से, ठीक है। From Culex mosquito to our lymphatic system, ये अपने बॉडी के सीधे लिम्फ नोड्स के पास जाता है, मतलब अपने पैर पे या टेस्टिकल्स के पास या अपर आर्म्स में। तो आपका पैर इसमें या आपका जो अपर आर्म्स है वो एकदम हाथी के पैर जैसा हो जाता है, इसीलिए इसको हत्ती रोग बोलते हैं, एलिफेंटियासिस बोलते हैं, ठीक है। <coughs> तो इसमें आपके लिम्स जो हैं, हाथ और पैर, वो एकदम एलिफेंट के लेग के जैसे स्वेल हो जाते हैं, एडिमा मतलब स्वेलिंग। और इसमें आपका टेस्टिस भी बहुत ज्यादा स्वेल हो जाता है, देखो ऐसा देखने को मिलता है एलिफेंटियासिस में। किधर गया? हाँ ये देखो, ऐसा वाटर एक्यूमुलेट हो जाता है, जिसके वजह से टेस्टिस का नॉर्मल साइज से ज्यादा वो स्वेलिंग हो जाता है। So this is also a symbol of elephantiasis, okay. इससे अगर बचना है तो क्यूलेक्स मस्किटो से दूर रहो। क्यूलेक्स मस्किटो से दूर रहोगे तो ऑटोमेटिकली आपको एलिफेंटियासिस नहीं होगा। इसको डिटेक्ट करने के लिए हम स्टूल सैंपल से डिटेक्ट कर सकते हैं, ब्लड सैंपल से भी डिटेक्ट कर सकते हैं। इसको ट्रीट करने के लिए we need di ethyl carbamazine, जो आपको हफ्ते में, मतलब एक दिन में दो बार लेना पड़ता है, और फिर फॉर थ्री वीक्स, और फिर उसके बाद आपको हर छः महीने में पाँच दिन ये दवा लेनी पड़ती है। जल्दी क्यूलेक्स मस्कीटो पता नहीं चलता है, बहुत महीने तक आपकी बॉडी में ये क्यूलेक्स मस्कीटो नहीं, ये जो नीमाटोड है ये बहुत महीने तक आपकी बॉडी में ऐसे ही रहता है और पता नहीं चलता है, फिर एकदम से बॉडी में स्वेलिंग चालू हो जाती है, फिर ट्रीट करना मुश्किल हो जाता है। टाइफॉइड को <coughs> स्टार मार्क करो। सबसे पहले तो आपको टाइफॉइड का डायग्राम पूछा जा सकता है, it is very very important, दो मार्क्स के लिए। टाइफॉइड इतना गंदा एंटीजन क्यों है? ये एक टाइप का बैक्टीरिया है। कौन से टाइप का बैक्टीरिया है ये? साल्मोनेला टाइफी, इसका नाम याद रखो। टाइफॉइड का स्ट्रक्चर आपको बोर्ड में ड्रॉ बोर्ड्स में ड्रॉ करने के लिए पूछ सकते हैं। इसमें क्या खास चीज है जिसके वजह से ये इतना डेंजरस है? हमने पढ़ा था ना मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस में आर टाइप और एस टाइप बैक्टीरिया, तो हमने क्या पढ़ा था, एस टाइप बैक्टीरिया के पास एक स्पेशल लिपिड मेम्ब्रेन होती है लाइपोपॉलीसैकेराइड, जिसकी वजह से ये बैक्टीरिया प्रोटेक्टेड रहता है। तो वैसे ही अपने को टाइफॉइड में भी देखने को मिलता है। They have a special outer polysaccharide membrane, जिसको हम के एंटीजन बोलते हैं या कैप्सूल बोलते हैं। ये लिपिड से बनी है लाइपोपॉलीसैकेराइड, जिसके वजह से इस पैथोजन को डबल प्रोटेक्शन मिलता है और ये पैथोजन जल्दी मरता नहीं है, ठीक है। इसीलिए टाइफॉइड से दूर रहो। मेरे को दो तीन बार टाइफॉइड हो चुका है, बिल्कुल अच्छी फीलिंग नहीं है। और ये कैसे फैलता है? गंदा खाना या गंदे पानी से। तो मैं बहुत चटर पटर खाती थी कॉलेज के बाहर का, जिसके वजह से मेरे को हो गया, ठीक है। So it is a gram negative salmonella typhi bacteria की वजह से होने वाला बीमारी है। इसमें किसी वेक्टर की जरूरत नहीं है, गंदे खाने या गंदे पानी की वजह से होता है ये, ठीक है। इसमें आपको बहुत ज़्यादा बुखार रहती है, उल्टी जैसी फीलिंग होती है, बॉडी हमेशा थकी हुई रहती है, सर दुखता है, भूख नहीं लगती है, लूज मोशंस होते हैं, पेट दुखता है, ये सारे सिम्टम्स हैं। टाइफॉइड को टेस्ट करने के लिए वी यूज विडाल टेस्ट, ठीक है। This is very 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 important, ये स्पेशल टाइप का टेस्ट है। और अगर एक्सट्रीम केस हो गया टाइफॉइड का, बहुत ज़्यादा बढ़ गया, तो आपको गॉल ब्लैडर रिमूव करना कर, रिमूव करना पड़ सकता है। और इसमें कौन से एंटीबायोटिक्स दिए जाते हैं? क्लोरोमाइसिटीन, और इसका वैक्सीन भी है टाई ट्वेंटी वन एंड टाइफिन वी आई, पर ये एंटीबायोटिक सिर्फ ट्वेंटी सेवन परसेंट इफेक्टिव पाए गए, इसीलिए इस वैक्सीन का कुछ फर्क नहीं पड़ता है। खाना अच्छा रखो, पानी अच्छा पियो, साफ पियो, साफ सफाई रखो, तो टाइफॉइड से दूर रहोगे, ठीक है। देन आता है pneumonia. Pneumonia basically lung infection है जिसमें आपके एल्वियोलाई स्वेल हो जाते हैं। तो ये वायरसेस की वजह से भी होता है, बैक्टीरिया की वजह से भी होता है। वायरसेस की अगर बात करें तो इन्फ्लुएंजा वायरस, एडिनो वायरस, और अगर बैक्टीरिया की बात करें तो स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया, डिप्लोकोकस निमोनिया। इसके लिए कोई आपको वेक्टर की जरूरत नहीं पड़ती है। निमोनिया डायरेक्ट फिजिकल कॉन्टैक्ट, कपड़े, पसीना शेयर करने से फैलता है। It is a contagious disease. इसमें क्या होता है, आपका जो कफ है वो येलो ग्रीन कलर का निकलता है, स्पूटम मतलब कफ जो आप करके निकालते हो। इसमें बुखार रहता है, इसमें आपको सांस लेने में तकलीफ होती है क्योंकि कफ डिपॉजिट हो जाता है, और इसमें बॉडी हमेशा थकी हुई रहती है। चेस्ट का एक्सरे और ब्लड टेस्ट वगैरह करने से हमको निमोनिया के बारे में पता चल सकता है। बैक्टीरियल निमोनिया को ट्रीट करना है तो बेंजाइल पेनिसिलिन, एम्पिसिलिन और क्लोरामफेनिकॉल दे सकते हैं। इसमें निमोनिया का वैक्सीनेशन जरूरी है, तो आपको निमोनिया नहीं होगा, ठीक है।
नेक्स्ट आता है कॉमन कोल्ड। कॉमन कोल्ड मतलब जो मुझे हुआ है, इतने दिन से हुआ है, जा ही नहीं रहा है, इनफैक्ट दिन ब दिन बढ़ते ही जा रहा है। तो अभी डॉक्टर से मैंने फाइनली वापस दवा ली है और अगर अभी भी ठीक नहीं हुआ तो अब मैं सीधा ब्लड टेस्ट कराऊंगी, ठीक है। पर मुझे बुखार वगैरह नहीं आ रहा है तो टाइफॉइड तो नहीं है, ओके। बट देखते हैं, अभी प्रे करो कि जल्दी जल्दी मेरी खांसी ठीक हो जाए ताकि मैं अच्छे से लेक्चर ले पाऊँ। और इसीलिए कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन लेक्चर में नहीं ले पा रही हूँ क्योंकि वो बहुत बड़ा लेक्चर है और उतना कंटिन्यू मैं बोल नहीं सकती, बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है। अभी देख रहे हो ना, अभी हर दस मिनट के बाद कितना ज़ोर से खांसी आता है, फिर आपको भी एकदम से कान में दर्द हो जाता है। सो कॉमन कोल्ड की अगर हम बात करें तो ये मेजरली वायरल इन्फेक्शन होता है राइनो वायरस एंड कोरोना वायरस के वजह से। It is not transferred through vector, ये कम्युनिकेबल डिजीज है, डायरेक्ट फिजिकल कॉन्टैक्ट में आने से ये फैलता है। और इसमें आपको खांसी आती है, नाक बहती रहती है, फीवर होता है, आई इन्फेक्शन होता है और बॉडी हमेशा थकी हुई रहती है। इसमें जनरल डायग्नोसिस ऊपर ऊपर से चेक करके ही पता चलता है, इसके लिए कोई स्पेसिफिक ट्रीटमेंट नहीं है। अगर खांसी वगैरह रहेगा तो डॉक्टर थोड़ा सा कफ डॉक्टर थोड़ा सा कफ सप्रेसेंट देते हैं, स्लीपिंग पिल देते हैं, जिसकी वजह से नींद अच्छे से आए, ठीक है। इससे बचने का क्या तरीका है? आइसोलेशन में रहो, अलग रहो, किसी को बीमारी मत शेयर करो और साफ सफाई रखो, ठीक है। नेक्स्ट आता है रिंग वर्म। रिंग वर्म मतलब क्या होता है? फंगल इन्फेक्शन जो हो जाता है ना, दांत खुजली खाज। सो रिंग वर्म डर्मेटोफाइटोसिस मतलब स्किन इन्फेक्शन, ये फंगस के वजह से होता है। कौन से फंगस के स्पीशीज? ट्राइकोफाइटॉन माइक्रोस्पोरम। ये बॉडी को डायरेक्ट शेयर करने से, मतलब बॉडी क्लोथ्स और बॉडी कॉन्टैक्ट में आने से फैलता है। इसमें आपका स्किन इन्फेक्ट हो जाता है, रेड पैचेस दिखाई देते हैं, बहुत ज़्यादा इचिंग होती है। आपके नेल्स में भी ये इन्फेक्शन फैल सकता है, नेल्स एकदम येलो हो जाते हैं तो उसको बोलते हैं ऑन्कोमाइकोसिस। और बारिश के मौसम में आपने देखा होगा आपके पैर की जो लास्ट उंगली रहती है उधर पे भी एकदम सड़ जाती है वो उंगली, एकदम फंगल इन्फेक्शन हो जाता है, तो उसको बोलते हैं एथलीट्स फुट, मतलब उंगलियों के बीच में, पैर की उंगलियों के बीच में। इसको आप फिजिकली ऊपर ऊपर से चेक करके पता कर सकते हो। इसको ट्रीट करने के लिए एंटी फंगल मेडिसिन हैं, निस्टेटिन, फ्लूकोनाजोल एंड इट्राकोनाजोल। और इसको इससे अगर बचना है तो इससे थोड़ा दूर रहो, मतलब जिसको फंगल इन्फेक्शन हुआ है उससे थोड़ा दूर रहो, कपड़ा फंगिसाइडल सोप से धो और फंगिसाइडल सोप से नहाओ। नेक्स्ट आता है अपना dengue. It is a viral infection. इसको एडिस मस्कीटो से ट्रांसफर होते हुए पाया गया है। एडिस मस्कीटो से ह्यूमन के ब्लड में ये ट्रांसफर होता है। इसमें बुखार, प्लेटलेट काउंट और थकावट होती है। इसको हम ब्लड टेस्ट से पता कर सकते हैं। इसके लिए कोई स्पेसिफिक ट्रीटमेंट नहीं है, इसीलिए डेंगू की वजह से डेथ भी हो सकती है। और इसको बचना है तो मच्छर से दूर रहो, ठीक है। नेक्स्ट आता है अपना कैंसर। तो अगर हम कैंसर की बात करें, कैंसर मतलब क्या होता है? आपकी बॉडी में जब भी कोई सेल अनकंट्रोल ग्रोथ दिखाता है तो उसकी वजह से ट्यूमर फॉर्म हो जाता है। उस अनकंट्रोल ग्रोथ ऑफ सेल्स को हम बोलते हैं कैंसर।
कैंसर अलग अलग टाइप का होता है। ये देखो, जब भी अपनी बॉडी में कहीं पे भी कोई भी नया मांस बनता है या कोई भी नया टिश्यू फॉर्म होता है तो that is called neoplasm, except in case of leukaemia, क्योंकि ल्यूकेमिया में क्या होता है, बोन मैरो कैंसर होता है, एबनॉर्मल डब्ल्यूबीसी सेल्स बनने लग जाते हैं इन द बोन मैरो। ठीक है, कैंसर दो टाइप का होता है, एक बिनाइन ट्यूमर और एक मैलिग्नेंट ट्यूमर। बिनाइन ट्यूमर मतलब क्या होता है, ये एक ही जगह पे रहता है, ये स्प्रेड नहीं होता है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि ये डेंजरस नहीं है। अगर बिनाइन ट्यूमर बड़ा हो गया, जैसे कि समझो आपके ब्रेन के बाजू में ये बिनाइन ट्यूमर का साइज बड़ा हो गया, तो इसके वजह से आपके ब्रेन के ऊपर प्रेशर पड़ेगा, जिसके वजह से अपना ब्रेन हिमोरेज होकर डेथ भी हो सकती है। वैसे बिनाइन ट्यूमर कम डेंजरस होता है, पर इसके हार्मफुल इफेक्ट्स भी देखने को मिल सकते हैं। Malignant tumour is stage three cancer. ये कैंसर बॉडी में बहुत तेजी से फैलता है और ये डिटेक्ट होने से पहले इंसान की डेथ हो जाती है। तो ये स्प्रेड होने वाला कैंसर है, ये स्प्रेड नहीं होता है। हार्मफुल मतलब बहुत वर्स्ट केस सिनारियो में ये स्प्रेड होता है, पर कैंसर तो कैंसर है बाबा, किसी भी टाइप के कैंसर से दोस्ती अच्छी नहीं है। ठीक है, ओके। टाइप्स ऑफ कैंसर्स की अगर हम बात करें तो पहला आता है carcinoma. Carcinoma is a type of skin cancer जो आपको एपिथेलियल सरफेस पे देखने को मिलता है। सार्कोमा ये आपका बोन ट्यूमर है, मतलब ये एक टाइप का कनेक्टिव टिश्यू कैंसर है, ये कार्टिलेज और बोन में देखने को मिलता है। देखो ये बोन्स के बीच में कैसे ट्यूमर फॉर्म हो रहा है। लिम्फोमा ये अपने लिम्फ नोड्स में होता है। ये देखो यहाँ पे आपके कैंसरस सेल्स कैसे ट्यूमर फॉर्म कर रहे हैं आपके लिम्फ नोड्स के बीच में, मतलब डब्ल्यूबीसी जिधर बनता है उधर ही जाके अपने कैंसर सेल्स बनने लग जाते हैं। और ल्यूकेमिया ये एक टाइप का ब्लड कैंसर है, क्योंकि इसमें एबनॉर्मल डब्ल्यूबीसी बनते हैं बोन मैरो में, और जिनको ल्यूकेमिया हो जाता है उनके बॉडी में एबनॉर्मल डब्ल्यूबीसी का काउंट बहुत ज़्यादा हाई रहता है। ठीक है, <coughs> ये नॉर्मल ब्लड है, ये ल्यूकेमिया है, देखो कैसे एबनॉर्मल डब्ल्यूबीसी है, ये नॉर्मल डब्ल्यूबीसी है। ठीक है, और लास्ट होता है एडिनोकार्सिनोमा। एडिनोकार्सिनोमा आपके ग्लैंड्स में होता है, जैसे thyroid gland, pituitary gland etcetera. ये देखो, this is pancreatic cancer, pancreas is also a gland. Cancer क्यों होता है? अलग अलग केमिकल्स के वजह से अपने सेल्स में म्यूटेशन हो जाता है, जिसके वजह से अपने सेल्स अनकंट्रोल ग्रोथ दिखा सकते हैं, जैसे अलग अलग हाइड्रोकार्बन्स या फिर जो जिम वाले लोग बहुत ज़्यादा स्टेरॉइड लेते हैं उसके वजह से आपकी बॉडी में ट्रिगर हो सकता है, जिसकी वजह से सेल डिवीजन फास्ट हो सकता है। ठीक है, it can be genetic, it can be due to UV radiation, it can be due to chemicals, it can be due to viruses, it can be due to smoking, जिसके वजह से निकोटीन के वजह से आपकी बॉडी में सेल डिवीजन ट्रिगर हो जाता है। It can also be due to abnormal cell division. ठीक है, रेडिएशन के वजह से भी स्किन कैंसर हो सकता है। वायरसेस जैसे कि E B, E B P, E B V virus and human papilloma virus, इन दोनों वायरसेस के वजह से अपने बॉडी में जो ऑन्कोजीन्स होते हैं वो ऑन्कोजीन्स एक्टिवेट हो जाते हैं, जिसके वजह से एबनॉर्मल ट्यूमर फॉर्म होता है। ऑन्कोजीन्स मतलब क्या होते हैं? अपने बॉडी में सबके पास ऑन्कोजीन्स होते हैं, कैंसर जीन्स। ऑन्को मतलब कैंसर, लेकिन ये कैंसर जीन्स इनएक्टिवेट फॉर्म में होते हैं। अगर हमने इसको निकोटीन दे दिया या कोई ट्रिगरिंग एजेंट दे दिया, जैसे यूवी रेडिएशन वगैरह के अंदर हमने ये जीन डाल दिया, तो फिर ये जीन एक्टिवेट होकर कैंसर सेल्स फॉर्म कर सकते हैं। और लास्ट में आता है एडिक्शन, जैसे स्मोकिंग, अल्कोहल के वजह से, मरीवाना, चरस, गांजा, स्टेरॉइड्स वगैरह लेने की वजह से आपके बॉडी के हेल्दी सेल्स एबनॉर्मल तरीके से डिवाइड होंगे, जिसके वजह से भी ट्यूमर फॉर्म हो सकता है आपके लंग्स या लिवर में। ठीक है, तो देखो अलग अलग टाइप के कार्सिनोजेन के वजह से कौन सा ऑर्गन अफेक्ट होता है। सूट मतलब काला धुआं, जब गांव में चूल्हा जलाते हैं तो उसमें से जो काला धुआं निकलता है, ठंडी में जब आप शेकोटी लेते हो तो उसमें से जो काला धुआं निकलता है, वो काला धुआं सीधा आपके लंग्स में जाके जमा हो जाता है, जिसके वजह से आपको निमोनिया या लंग कैंसर हो सकता है। Then coal tar, cigarette smoking, तो अलग अलग केमिकल्स की वजह से अलग अलग ऑर्गन्स इफेक्ट होते हुए पाए जाते हैं। कैंसर को ट्रीट करने का क्या तरीका होता है, या तो केमिकल देके उसके ट्यूमर को मारने की कोशिश करो, या तो फिर रेडियो एक्टिव सर्जरी से ट्यूमर को जला दो, और फिर या फिर सर्जरी से ट्यूमर को रिमूव कर दो। तो केमिक कीमोथेरेपी देके पहले हम कैंसर के सेल की स्पीड स्लो करते हैं। अगर फर्स्ट स्टेज कैंसर है तो कीमोथेरेपी से भी ठीक हो जाता है। अभी कीमोथेरेपी के कुछ साइड इफेक्ट्स होते हैं, जैसे बाल वगैरह झड़ जाते हैं, खून की कमी हो जाती है, ये सब बाद में रिकवर हो सकता है। लेकिन केमिकल थेरेपी से अगर कैंसर ठीक होता है तो केमिकल थेरेपी यूज़ करते हैं। लेकिन इसके भी बहुत सारे लिमिटेशंस होते हैं, एज देखा जाता है, हार्ट पेशेंट है कि नहीं है, डायबिटीज़ है कि नहीं है। तो सेकंड ऑप्शन होता है रेडियोथेरेपी। कीमोथेरेपी के साथ साथ आप रेडियोथेरेपी भी यूज़ कर सकते हो, जिसमें हम न्यूक्लियर रेडिएशन की मदद से ट्यूमर के उतने पार्ट को जला के ख़त्म कर देते हैं और वो ट्यूमर रिमूव कर देते हैं। पर कभी कभी कुछ कुछ अनलकी केसेस में वहाँ पे फिर से नया ट्यूमर ग्रो होना स्टार्ट हो जाता है। तो कौन से रेडिएशन यूज करते हैं ये इंपॉर्टेंट है। This is CET question. Radiotherapy में हम कौन से रेडियो एक्टिव मटेरियल यूज करते हैं? Iridium and iodine, and the rays X-ray, gamma ray and charge particles are used to destroy cancer cells. ठीक है, और सर्जरी में क्या होता है, जैसे ब्रेस्ट कैंसर, सर्वाइकल कैंसर वगैरह हुआ है तो आप सीधा ऑर्गन रिमूव कर देते हो। यूटरस में अगर कैंसर हुआ है तो हिस्टेरेक्टोमी करके पूरा बच्चादानी निकाल देते हैं, यूटरस रिमूव कर देते हैं। ठीक है, इम्यूनोथेरेपी में क्या होता है, इम्यूनोथेरेपी में अपनी बॉडी के जो टी लिम्फोसाइट्स है वो टी लिम्फोसाइट्स का कॉन्सेंट्रेशन हम बढ़ाने की कोशिश करते हैं, जो खुद जाके अपने कैंसर सेल्स को इनएक्टिवेट करने का ट्राई करेंगे। और लास्ट आता है सपोर्टिव थेरेपी। सपोर्टिव थेरेपी में क्या होता है, इसमें सेम कैंसर पेशेंट एक साथ आके एक दूसरे को इमोशनल, फिजिकल, मेंटल ऐसा सपोर्ट देने की कोशिश करते हैं। ये थेरेपी अलग अलग टाइप की होती है। ठीक है, <coughs> एड्स की बात करते हैं तो ध्यान से सुनो, AIDS is not a disease.
It is a syndrome. AIDS AIDS is a last stage syndrome, और ये जिसके वजह से होता है वो एक वायरस है, ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस। मतलब ये वायरस ह्यूमन के इम्यून सिस्टम के ऊपर अटैक करता है, मतलब ये वायरस सीधा अपने टी सेल्स के ऊपर अटैक करता है। जैसे समझो कोई चोर जब बैंक में चोरी करने जाता है तो पहले वो वॉचमैन को मारता है, क्योंकि वॉचमैन मर गया तो फिर अब बचाने वाला कोई नहीं है, तो अब बिंदास चोर चोरी कर सकता है। तो वैसे ही अपने बॉडी का वॉचमैन टी सेल्स है, अगर टी सेल्स खत्म तो हमारी बॉडी के ऑर्गन्स को कोई नहीं बचा पाएगा। <coughs> इसीलिए ये एचआईवी वायरस सीधे अपने बॉडी के टी सेल्स पे अटैक करता है, और इसके वजह से जब इन्फेक्शन एकदम लास्ट स्टेज में पहुंच जाता है तो उसको हम एड्स बोलते हैं, ठीक है। सबसे पहला एड्स का केस यूएसए में 1981 में देखा गया था और इंडिया में तमिलनाडु में 1986 में पाया गया था। ये आपका सीईटी क्वेश्चन है, ठीक है। एचआईवी की स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो बोर्ड्स में इसमें से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है। एचआईवी का डायमीटर कितना है? 100 टू 140 नैनोमीटर्स। और एचआईवी के पास स्पेशल मॉलिक्यूल्स होते हैं, उसके सेंटर में दो सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए मॉलिक्यूल है और उसके पास स्पेशल रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम है। ये रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम के वजह से ही ये टी सेल्स के ऊपर अटैक कर पाता है और ये अपना सेल डिवीजन कंट्रोल करता है। मतलब एचआईवी वायरस फटाफट फटाफट रेप्लिकेट होता है, किसकी मदद से? रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज मदद से। क्योंकि रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज क्या करता है, अपने बॉडी के टी सेल्स के ट्रांसक्रिप्शन को रिवर्स कर देता है और खुद का सेल बनाना चालू कर देता है। अब अगर हम इसके आउटर स्ट्रक्चर की बात करें तो outer layer it is covered by two layers of proteins. Outer layer को बोलते हैं मैट्रिक्स प्रोटीन और इनर लेयर को बोलते हैं कैप्सिड प्रोटीन। ये देखो, ये मैट्रिक्स प्रोटीन है, ये कैप्सिड प्रोटीन है जो कैप्सूल से बनी है, और इसके बाहर आपको और दो लेयर देखने को मिलती है। Over the matrix protein there are two layers, एक है आपका ग्लाइकोप्रोटीन 120 और एक है ग्लाइकोप्रोटीन 41। ये देखो, ग्लाइकोप्रोटीन 120 जो बाहर की तरफ है और ग्लाइकोप्रोटीन 41 जो अंदर की तरफ है। तो ये चारों लेयर्स के नाम वेरी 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 इंपॉर्टेंट। मेरे शिफ्ट में आया था ये क्वेश्चन P seventeen P twenty four और मुझे याद नहीं था। तो बाहर का जो आउटर मैट्रिक्स प्रोटीन है इट इज पी सेवनटीन और अंदर का जो कैप्सूल वाला प्रोटीन है इट इज पी ट्वेंटी फोर। ये आपको याद रखना है, ठीक है। ये वायरस किसके अंदर जाके रेप्लिकेट होते हैं? अपने टी फोर लिम्फोसाइट्स में, मतलब helper T cell, killer T cell, suppressor T cell, memory T cells, चारों टाइप के टी सेल्स को ये डिस्ट्रॉय कर देते हैं। इस वायरस के पास एक स्पेशल कैपेसिटी होती है ह्यूमन टी सेल्स को डिस्ट्रॉय करने की। Virus is found in greatest concentration in blood, semen and cerebrospinal fluid. ये वायरस कहाँ ज़्यादा देखने को मिलते हैं अपने को? ब्लड में, अपने सीमेन में और सीएसएफ के फ्लूइड में, और थोड़ा बहुत इसका क्वांटिटी टीयर्स, मिल्क और यूरिन, सलाइवा में भी देखने को मिलता है। लेकिन अब आप बोलोगे कि मैम टीयर्स से थोड़ी ना तो एचआईवी इन्फेक्ट होता है, बराबर। तो वायरस का प्रेजेंस टीयर्स में होता है, बट उसके वजह से वो कंटेजियस हो जाता है, ये नहीं पाया गया है, ठीक है। साइंटिस्ट अभी भी इसके ऊपर रिसर्च कर रहे हैं। वायरसेस कैसे ट्रांसमिट हो सकता है? Unusual safe unsafe sexual contact से, मतलब डायरेक्ट सीमेन एक्सचेंज होगा तो, ब्लड से अगर गलती से सेम नीडल शेयर कर लिया, मदर से बच्चे को जा सकता है प्लेसेंटा के थ्रू, इसीलिए हमेशा मदर का पहले चेकअप किया जाता है कि कहीं वो एचआईवी पॉजिटिव तो नहीं है, ठीक है। और बाकी अलग मेथड्स कौन से हैं, एक्सीडेंटल नीडल इंजरी या आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन के टाइम पे या ऑर्गन डोनेशन के टाइम पे। किसी एचआईवी पेशेंट का ऑर्गन अगर किसी हेल्दी पेशेंट को दे दिया तो बेचारा वैसे ही एचआईवी से मर जाएगा, ठीक है। एड्स वायरस मतलब ये जो एचआईवी वायरस है ये यूरिन टीयर्स वगैरह में भी पाया गया है, बट उससे ये ट्रांसमिट होता है कि नहीं होता है ये नहीं पाया गया है। मतलब जब तक अपना ब्लड डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आ जाता तब तक एचआईवी वायरस ट्रांसमिट नहीं होता है। इससे इसको हम कैसे डिटेक्ट कर सकते हैं, क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन मतलब डायग्नोसिस। तो इनिशियल इन्फेक्शन, जब एचआईवी वायरस एकदम नया नया बॉडी में आता है तो उस टाइम पे उस वायरस के अगेंस्ट अपने बॉडी में एंटीबॉडी बनती है। तो अगर हमने टू टू एट वीक्स के अंदर अपना ब्लड टेस्ट करा लिया और अगर अपने ब्लड में स्पेशल एंटीबॉडीज देखने को मिली तो उससे पता चल जाता है कि वायरस इन्फेक्शन आया है। और दूसरा होता है असिम्प्टोमेटिक कैरियर स्टेट। इस स्टेट में वायरस आपकी बॉडी में आठ दस साल तक आराम से रहता है और आपको पता भी नहीं चलता है कि आपको एचआईवी वायरस है, क्योंकि आपकी बॉडी का इम्यून सिस्टम बहुत अच्छा है। क्योंकि वायरस किस पे अटैक करता है, टी सेल्स पे। अगर आपकी बॉडी के टी सेल्स हेल्दी रहेंगे तो आपके ऊपर इस वायरस का कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। और नेक्स्ट आता है एड्स रिलेटेड कॉम्प्लेक्स। इसमें क्या होता है, आपको बार बार बुखार, थकावट, डायरिया, लूज मोशन, रात को सोते सोते पसीना आ जाना, सांस लेने में तकलीफ, आपकी बॉडी का टेन परसेंटेज वेट लूज हो जाना, तो ये सारे आपके एड्स रिलेटेड सिम्टम्स हैं। बट ये कॉमन सिम्टम्स भी हैं, ये होता है तो कंपलसरी एचआईवी है ऐसा नहीं है। एड्स एंड स्टेज है एचआईवी इन्फेक्शन का, मैंने आपको पहले ही बोला एड्स स्टार्टिंग में नहीं होता है, AIDS is the end stage of HIV infection. HIV infection जब लास्ट स्टेज पे चला जाता है तो हम बोलते हैं एड्स हो गया है, क्योंकि फिर आपके बॉडी के मल्टीपल ऑर्गन फेलियर होना स्टार्ट हो जाते हैं और आपकी डेथ हो जाती है, ठीक है। एड्स से बचना है तो हम क्या कर सकते हैं, सबसे पहली बात तो एड्स को बॉडी में होने ही मत दो। उससे कैसे बच सकते हैं, जिनको एचआईवी हो सकता है उनको प्रॉपरली एजुकेट करना चाहिए कि एचआईवी कैसे फैल सकता है, जो सेक्सुअल बिजनेस में होते हैं। डॉक्टर्स को नीडल्स वगैरह हमेशा बराबर से डिस्पोज करनी चाहिए, सिरिंज वगैरह हमेशा डिस्पोज प्रॉपरली करने चाहिए। सेक्सुअल हैबिट्स आपको चेंज करने चाहिए, मतलब आपको मतलब इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म को आफ्टर मैरिज और before marriage whatever they should practice safe sexual practices. Blood group वगैरह, ब्लड वगैरह डोनेट करने से पहले अच्छे से चेकअप कराना चाहिए। फिर टूथब्रश, रेजर और जैसे भी चीज़ें हैं जिसमें ब्लड आता है कांटेक्ट में, वो सब किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहिए। देन ब्लड रिसीव करने से पहले भी उसका एचआईवी टेस्ट कराना चाहिए। और जिनको एचआईवी है या जो ब्लड डोनेट करते हैं या ऑर्गन डोनेट करते हैं या सीमेंट डोनेट करते हैं या हीमोडायलिसिस वगैरह करते हैं, तो इनको भी कंपलसरी अपना एचआईवी टेस्ट कराना चाहिए। वैसे तो अपने इंडिया में हर छोटी सर्जरी से पहले एचआईवी टेस्ट कराते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि अगर एचआईवी टेस्ट कराएंगे तो लोग मेरे बारे में गलत सोचेंगे, ऐसा नहीं है, ठीक है।
<coughs> इसको हम डायग्नोज कैसे करते हैं, मतलब इस पता कैसे चलता है, कौन से टेस्ट से पता चलता है एचआईवी वायरस है कि नहीं है? तो देर आर टू टेस्ट। पहला टेस्ट होता है प्राइमरी टेस्ट और दूसरा होता है second confirmatory test. Primary test कौन सा होता है? ELISA test. अगर एलाइजा टेस्ट गलती से फॉल्स पॉजिटिव आ गया तो फिर सेकंड कंफर्मेटरी टेस्ट होता है वेस्टर्न ब्लॉटिंग टेक्निक। इसका नाम ऐसे ही रख दिया है, जैसे नॉर्दर्न ब्लॉटिंग था, सदर्न ब्लॉटिंग था, वैसे वेस्टर्न ब्लॉटिंग है। इसमें आप स्पेसिफिकली एंटीबॉडीज चेक करते हो कि अगर आपके ब्लड में स्पेशल एंटीबॉडीज मिले मतलब एचआईवी वायरस है। तो याद रखो first first test is your which test, ELISA, and second test कौन सा है आपका? वेस्टर्न ब्लॉटिंग, ठीक है। एड्स को ट्रीट करने के लिए कोई अपने पास स्पेसिफिक ट्रीटमेंट नहीं है, लेकिन कुछ मेडिसिन का कॉम्बिनेशन ट्राई करके हम एचआईवी वायरस की ग्रोथ को स्लो कर सकते हैं। मतलब जो पेशेंट दो साल में मरने वाला था, हो सकता है कि वो पाँच साल बाद मरेगा। हम उसकी डेथ को थोड़ा सा आगे ढकेल देते हैं, मतलब हम अपने वायरस की ग्रोथ को थोड़ा सा स्लो कर देते हैं। तो उन ड्रग्स को बोलते हैं एंटी रेट्रोवायरल ड्रग्स या एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी। ये हमने चैप्टर नंबर टू में भी पढ़ा था ना, असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी। यस, तो वो कौन से ड्रग्स है जो यूज होते हैं? टीडीएफ यानी टीनोवोफोर, इफाविरेंस, लैमिवुडीन एटसेट्रा। इतना भयंकर नाम है, आप खाली इतना याद रखो, एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी के लिए हम टीडीएफ ड्रग्स यूज करते हैं, ठीक है। अभी तो अपने बायोटेक्नोलॉजी में इतना ज़्यादा एडवांसमेंट हो गया है कि हम बड़े से बड़ी बीमारी को भी ठीक कर लेते हैं। पोलियो और डिप्थीरिया, न्यूमोनिया, इन सब के लिए हमने वैक्सीन बना लिया है। और अभी एंटीबायोटिक्स वगैरह का भी और ज़्यादा प्रोडक्शन चालू है, रिसर्च चालू है, तो हो सकता है कि फ्यूचर में एचआईवी का भी ट्रीटमेंट मिल जाए। आप लोग ही ढूंढोगे फ्यूचर साइंटिस्ट, ठीक है। नेक्स्ट आता है एडोलेसेंस। एडोलेसेंस मतलब क्या होता है? जब बच्चा बड़ा होता है, अडल्ट होता है, तो उसकी बॉडी में बहुत सारे अडल्ट हार्मोन्स बनते हैं और उसकी बॉडी में बहुत ज़्यादा फिजिकल चेंजेस होते हैं। तो उस एज को हम बोलते हैं एडोलेसेंट एज, जो कि टीन एज होती है, तेरह साल से लेके उन्नीस साल की एज, या फिर ten to nineteen years of age जो होती है, इस एज को हम एडोलेसेंट एज बोलते हैं। मतलब इस एज में बच्चा एकदम छोटा भी नहीं है और एकदम बड़ा भी नहीं है, वो अभी बड़ा हो रहा है, अडल्ट स्टेज में एंटर कर रहा है। एडोलेसेंस एक फेज है, तो एडोलेसेंस के तीन फेजेस देखने को मिलते हैं। मोस्टली ये थर्टीन टू नाइनटीन ईयर्स में होता है, मतलब टीनेज ईयर्स में होता है, as described by our national youth policy. तीन फेजेस होते हैं, early period, middle period and late period. Early period क्या होता है? दस से चौदह साल, जब बच्चों की फिजिकल बॉडी ग्रो होती है। मिडल पीरियड में क्या होता है? इसमें आपके सेक्सुअल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स डेवलप होना स्टार्ट होते हैं, हार्मोन्स बनना स्टार्ट होते हैं। इसमें थोड़ा थोड़ा आप अपने बारे में सोचने लग जाते हो, थोड़ा अट्रैक्शन बढ़ता है, थोड़ा बॉडी इमेज के बारे में सोचते हो, फ्यूचर के बारे में सोचते हो। और जो लेट पीरियड होता है, ये सबसे ज़्यादा खतरनाक पीरियड होता है, तेरहवीं चौदहवीं का पीरियड। इसमें आपको ऐसा लगता है कि सिर्फ आपके फ्रेंड्स सही है, बाकी सब लोग गलत है, तो आप अपने फ्रेंड्स की कंपनी में बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस हो जाते हो और इस इस एज में आपको खुद का कुछ आइडेंटिटी आइडेंटिटी बनाने का जोश आता है। तो ये एज अच्छी भी होती है और खतरनाक भी होती है। सत्रह खतरा सुना है ना?
पर ऐसा कुछ नहीं, अठारह खतरा भी रहता है। ओके, तो फिजिकल चेंजेस क्या क्या होता है, अचानक से आपकी ग्रोथ हो जाती है, चेस्ट ब्रॉड हो जाता है, पेल्विस ब्रॉड हो जाता है, वॉइस मैच्योर हो जाती है। इसमें आपके सेक्सुअल ऑर्गन्स डेवलप होते हैं because of formation of sexual hormones. इसमें आप इमोशनली और सोशली काफ़ी ज़्यादा डेवलप होते हो, या तो सोसाइटी वाले आपको आपके दोस्त लगते हैं या तो दुश्मन लगते हैं, है ना, बीच का कुछ नहीं होता है। मेंटल हेल्थ एंड एडोलेसेंस एक दूसरे से कैसे रिलेटेड है? अगर आपको सही गाइडेंस नहीं मिला तो आप इस एज में बहुत ज़्यादा खा खा के मोटे हो सकते हो, आप हर चीज़ के गुस्से को छुपाने के लिए बहुत ज़्यादा खाते हो या खाना छोड़ देते हो, मतलब या तो एनोरेक्सिक हो जाते हो या तो बुलीमिया वाला कंडीशन हो जाता है। इसमें आप डिप्रेशन में भी जा सकते हो, बहुत सारे हाइपर एक्टिविटी, एंगर इफेक्ट्स वगैरह सब देखने को मिलता है। इस एज में मूडीनेस आ जाता है, फ्रस्ट्रेशन होता है, छोटी छोटी बात पे गुस्सा आने लग जाता है, जिसका अपनी हेल्थ पे गलत असर पड़ने लग जाता है। तो मेंटल इलनेस कौन सी कौन सी हो सकती है? It is related to psychology या बिहेवियर मैनिफेस्टेशन, जिसको हम साइकोसिस या न्यूरोसिस बोलते हैं। साइकोसिस मतलब क्या होता है, अब जो है नहीं हमको वो लगने लगता है कि सच में है, मतलब गलत फहमी हो जाना, भ्रम हो जाना, डिल्यूशन, हेल्यूसिनेशन, जो चीज़ है नहीं हमको वो दिखने लग जाती है। जैसे मुन्ना भाई एमबीबीएस में हुआ था, उनको गांधी जी दिखने लगे थे। अपनी थिंकिंग प्रोसेस थोड़ी सी डिस्टर्ब्ड हो जाती है और साइकोसिस के वजह से अल्जाइमर्स डिजीज हो सकता है, मतलब याददाश्त जा सकती है, आपको ब्रेन डिसऑर्डर हो सकता है, नर्वस सिस्टम डिसऑर्डर हो सकता है, डिप्रेशन में जा सकते हो, आपकी मेमोरी जा सकती है, आप ओवर ईटिंग करने लगोगे। This is CET question. आपको छोटी छोटी चीज़ों से डर लगने लगेगा, बहुत ज़्यादा इम्पेशेंट हो जाओगे, खाना छोड़ दोगे एकदम से डिप्रेशन में जाके, सैड हो जाओगे, इनएक्टिव हो जाओगे या हाइपर एक्टिव हो जाओगे। तो ये सारे आपके साइकोसिस है। न्यूरोसिस में क्या होता है, इसमें भी nervous system disorder, hallucination, illusion, जो चीज़ प्रेजेंट नहीं है वो चीज़ दिखाई देने लग जाती है, गलतफहमी हो जाती है। तो अडोलेसेंस के बहुत सारे पॉजिटिव और नेगेटिव ये होते हैं, एस्पेक्ट होते हैं। सिर्फ एक ही चीज़ बोलूँगी, आपके सिलेबस में ये चैप्टर क्यों दिया, ये टॉपिक क्यों दिया है, क्योंकि आपकी एज टीन एज में आती है। तो अभी आपको भी ऐसा लगता है कि मेरा फ्रेंड सही है, मेरे पेरेंट्स गलत है, मम्मी ने मेरे को गणपति देखने जाने नहीं दिया, मम्मी को लगता है कि ये मेरा बॉयफ्रेंड है, ये मेरी गर्लफ्रेंड है, पर ऐसा नहीं है, हम तो सिर्फ अच्छे दोस्त हैं। तो यही चीज़ आप आराम से बैठ के अपने पेरेंट्स को समझाओ, आप अपने पेरेंट्स के साथ अच्छे से कम्युनिकेट करोगे तो उनको पता चलेगा आप क्या फील कर रहे हो। जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं, मेरे साथ भी ये हुआ है, इसीलिए मैं पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रही हूँ। जैसे जैसे हम बड़े होते हैं हमको अपने पेरेंट्स बहुत ज़्यादा गलत लगने लग जाते हैं, बट आपको भी ये चीज़ समझना पड़ेगा कि उनका टाइम अलग था, आपका टाइम अलग है। अगर आप ज़्यादा मॉडर्नाइज हो तो उनको वो चीज़ समझानी पड़ेगी कि मम्मी ऐसा नहीं है, ऐसा है, थोड़ा ट्रस्ट करो। जितना ज़्यादा पेरेंट्स से बात करोगे उतना ज़्यादा आपकी लाइफ आसान हो जाएगी ट्रस्ट में, ठीक है। तो अगर समझो आपको कोई डिप्रेशन या ऐसी कोई बीमारी होती है तो उसके लिए आपको तुरंत मेडिसिन नहीं दिया जाता है, मोस्टली नॉन फार्माकोलॉजिकल तरीका यूज़ किया जाता है, मतलब बातचीत वगैरह करके <coughs> साइकेट्रिक ट्रीटमेंट देके आपके मेंटल डिसऑर्डर को ठीक करने की कोशिश की जाती है। एडिक्शन मतलब क्या होता है? किसी भी चीज़ की गलत लत लग जाना, जैसे खाने की लत, ड्रग्स की लत। तो ऐसी कोई भी चीज़ जो आप एक्सेसिव यूज़ करते हो उसको एडिक्शन बोलते हैं। और स्पेशली जो आपको फिजिकली हार्म करे, जैसे कि opioids, alcohol, cocaine, nicotine, drugs etcetera. ये साइंटिफिकली प्रूवन है कि addictive behaviour share neurobiological features, they intensely involve brain pathway of reward and reinforcement. आपको ड्रग्स लेने का मन कब करता है? जब आप कुछ नया करते हो, कुछ तूफानी करने का सोचते हो, या खुद को मोटिवेट करने का सोचते हो, या फिर आपको जब हैप्पी हार्मोन की ज़रूरत होती है तब आप ड्रग्स लेने की कोशिश करते हो। पर एक चीज़ याद रखो, जब आप ड्रग्स लेते हो तो आपको वो खुशी सिर्फ टेम्पररी टाइम के लिए मिलती है, क्योंकि बाद में आप वापस से रिवर्स इफेक्ट देखते हो, आप और ज़्यादा डिप्रेशन में चले जाते हो। और एडिक्शन के वजह से सिर्फ आपका फिजिकल नहीं, आपका फिजियोलॉजिकल, साइकोलॉजिकल सारे फंक्शंस डैमेज हो जाते हैं। ठीक है, कब एडिक्शन होता है? अगर समझो अपने पेरेंट्स का अपने ऊपर सुपरविजन नहीं है तो अपन छुप छुप के सिगरेट पीना, अल्कोहल पीना चालू कर देते हैं फ्रेंड्स की संगत में आके। अगर पेरेंट्स और बच्चों के बीच में कम्युनिकेशन नहीं है तो बच्चे गलत रास्ते पे चले जाते हैं। घर में कुछ नियम कानून नहीं है, बच्चा कभी भी आ रहा है कभी भी जा रहा है, पेरेंट्स को कुछ पढ़े लिखे नहीं है। घर में बहुत ज़्यादा झगड़े होते हैं तो बच्चे गलत रास्ते पे चले जाते हैं। पेरेंट्स अगर ड्रग्स लेते हैं, अल्कोहल स्मोकिंग करते हैं तो बच्चों को भी ये आदत लग सकती है। ड्रग्स से हम बहुत सारी चीज़ें एक्सपेक्ट करने लग जाते हैं, जैसे स्पोर्ट्स पर्सन वगैरह स्टेरॉइड्स लेते हैं अपना परफॉर्मेंस इंप्रूव करने के लिए। इसमें अपन एकदम तूफानी करने वाला एटीट्यूड रखते हैं, आज कुछ तूफानी करते हैं तभी भी ड्रग्स लेते हैं। ठीक है, अगर एडिक्शन से दूर रहना है तो कैसे दूर रह सकते हैं? Always remember, prevention is better than cure. सबसे पहली बात तो चाइल्ड के ऊपर अननेसेसरी प्रेशर मत डालो। And by this I don't mean study pressure. Study pressure के अलावा भी बहुत सारे प्रेशर होते हैं, शादी का प्रेशर, स्पोर्ट्स में अच्छा करने का प्रेशर, <coughs> कमाने का प्रेशर, एटसेट्रा एटसेट्रा। ठीक है, प्रेशर दो बट पॉजिटिव प्रेशर दो, कंपैरिजन मत करो। और पेरेंट्स और स्टूडेंट्स दोनों की टाइम टू टाइम काउंसलिंग होनी चाहिए टीनेज बच्चों की, जिससे पता चले कि बच्चा अपनी एनर्जी कहाँ यूज़ कर रहा है, बच्चे के फ्रेंड सर्कल कैसा है, बच्चा अपने एकेडमिक्स में कैसा परफॉर्म कर रहा है। ठीक है, ड्रग्स और अब्यूज, ड्रग्स अब्यूज की अगर हम बात करें तो सर्वे और स्टेटिस्टिक्स से ये पता चला है कि सबसे ज़्यादा ड्रग्स और अल्कोहल का यूज़ यूथ करती है, यानी कि यंग जनरेशन करती है। तो अगर यंग जनरेशन को प्रॉपर गाइडेंस और एजुकेशन मिला तो यंग जनरेशन बच सकती है, नहीं तो जो ड्रग्स ज़्यादा करके यूज़ होते हैं उसका बहुत ज़्यादा गंदा इफेक्ट देखने को मिलता है यंग जनरेशन में, जैसे कि ओपियोइड्स, कैनाबिनॉइड्स, कोकेन एटसेट्रा। तो अभी इनमें से क्या पूछा जाएगा आपको?
इसका सोर्सेस, ये कौन से सोर्स से पाया जाता है और ये कौन से ऑर्गन पे अफेक्ट करता है। तो ओपियोइड्स इसका कॉमन सोर्स है, इसका कॉमन नेम है हीरोइन या इसको स्मैक भी बोलते हैं, और ये एक स्पेशल प्लांट से मिलता है जिसको बोलते हैं पैपेवर सोमनीफेरम। ये देखो ऐसा, ये अपने बॉडी को रिलैक्स करता है, ये एक टाइप का डिप्रेसेंट है जो बॉडी की एक्टिविटी को स्लो करता है, जिसकी वजह से आप चैन की नींद सो जाते हो। ये ड्रग सीधा जाके आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे अटैक करता है और स्टमक में अटैक करता है, इंटेस्टिनल ट्रैक में। इस ड्रग्स का केमिकल नाम है डाइएसिटाइल मॉर्फिन। ये मॉर्फिन ज़्यादा करके सर्जरी के टाइम पे भी यूज़ किया जाता है पेशेंट्स को सर्जरी के बाद सुलाने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट आता है कैनाबिनॉइड्स। कैनाबिनॉइड्स ये आपको कौन से प्लांट से मिलते हैं? कैनाबिस सटाइवा। ये एक टाइप का चरस गांजा भी बोल सकते हो आप, मरीवाना, हशीश, ठीक है। ये अलग अलग मतलब फॉर्म्स में मिलता है, ऐसे दिखाई देता है ये, ठीक है। इसको इनहेल करने से ये आपके ब्रेन रिसेप्टर्स के साथ जाके बाइंड करता है, आपके हार्ट सिस्टम के साथ बाइंड करता है, ब्लड वेसल्स के साथ। And these are obtained from inflorescence. Inflorescence यानी कि फ्लावर्स से पाए जाते हैं ये आपके कैनबिस सटाइवा के प्लांट से। नेक्स्ट आता है कोकेन। कोकेन आपको एरिथ्रोजाइलम कोका से मिलता है, ये देखो, ठीक है। ये <coughs> ये आपकी बॉडी में हैप्पी हार्मोन का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा देता है, जिसकी वजह से आप एकदम आज मैं ऊपर आसमान नीचे ऐसी वाली फीलिंग आ जाती है। You feel very happy या फिर you get very irritated और आप एकदम पैरानॉइड हो जाते हो, मतलब आप अपने मन में कुछ ना कुछ ओ, ओ, ऐसे बात करने लग जाते हो, ठीक है। So that is the side effect of cocaine, okay. Next आता है हेलुसिनोजेन यानी कि धतूरा। ये धतूरा भांग में डाल के पीते हैं, शिव जी का प्रसाद माना जाता है। ये आपको दिन में तारे दिखा देता है, दिन में सपने दिखा देता है। लिसर्जिक एसिड एंड कैनबिस ये दोनों हेलुसिनोजेनिक सब्सटेंसेस हैं। Atropa belladonna and datura species also have hallucinogenic properties. ये आपको अनरियल परसेप्शन, आपके दिमाग में जो है वो आपको दिखाई देने लग जाता है, इसमें हेलुसिनेशन होता है, ठीक है। Drugs like barbiturate and amphetamine, benzodiazepine, lysergic acid, diethylamide, LSD, ये प्लांट से पाया जाता है कैनबिस सटाइवा, और इसको हम मेडिसिन के लिए यूज करते हैं, स्पेशली सर्जरी वगैरह के टाइम पे या इंसोमिया और डिप्रेशन के ट्रीटमेंट में, मतलब इंसान को हैप्पी बनाने के लिए ये हार्मोन्स यूज किए जाते हैं, ये ड्रग्स यूज किए जाते हैं। एडिक्शन एंड डिपेंडेंस मतलब क्या होता है? अगर एक बार ये ड्रग्स का एडिक्शन लग गया तो लोग इसके ऊपर डिपेंडेंट हो जाते हैं, जिसके वजह से वो अपने घर में ध्यान देना छोड़ देते हैं, पढ़ाई लिखाई करना छोड़ देते हैं, अटेंडेंस एकदम जीरो हो जाता है, चोरी करना चालू कर देते हैं, रेप करना, मर्डर करना, पैसे के लिए कुछ भी करना चालू कर देते हैं, जिसकी वजह से फैमिली पूरी डिस्ट्रॉय हो जाती है, ठीक है।
Effect of drugs and alcohol abuse, same इसमें आपका लिवर डैमेज हो सकता है, लिवर सिरोसिस हो सकता है, लिवर फेल हो सकता है। अगर आप ये ड्रग्स छोड़ना चाहो तो स्टार्टिंग स्टार्टिंग में आपकी बॉडी में कुछ विड्रॉल सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। ये विड्रॉल सिंड्रोम की वजह से आपकी बॉडी में एकदम कांपने लगती है। जो लोग रेगुलर ड्रिंक करते हैं अचानक से दारू छोड़ देते हैं तो उनकी बॉडी कांपने लगती है, बुखार आ जाता है, कांपने लगता है, एकदम शिवर होने लगता है। पर एक्चुअली इसका मतलब यह है कि आपकी बॉडी अब थोड़ी ठीक हो रही है, पर अगर उस टाइम पे आपने थोड़ा सा पौवा मार लिया तो ख़त्म, फिर फिर आप कभी नहीं छोड़ सकते। और अगर अल्कोहल और ड्रग हमने सेम कॉम्बिनेशन के साथ ले लिया तो आपकी डेथ कंफर्म है, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पे वही मैंने बताया कि वायलेंस वगैरह बढ़ जाता है जब हम अल्कोहल के ऊपर डिपेंड हो जाते हैं। फैमिली के साथ रिलेशनशिप, हॉबी, फ्रेंड सब छूट जाते हैं, सब कुछ टूट जाता है, ठीक है। और वही चीज़ इधर पे भी बताई गई है कि कुछ लोग ड्रग्स इंजेक्शन के थ्रू लेते हैं, कुछ लोग ड्रग्स को सूंघते हैं, नाक के थ्रू लेते हैं। पर इसके वजह से जब आप सेम इंजेक्शन शेयर करते हो तो आपको एच आई वी इन्फेक्शन हो सकता है, हेपेटाइटिस इन्फेक्शन स्प्रेड हो सकता है। अल्कोहल वगैरह बहुत ज़्यादा पीने से या प्रेगनेंसी के टाइम पे पीने से आपके बच्चे के ऊपर असर जा सकता है। नॉर्मल कंडीशन में balance, liver cirrhosis, liver damage हो सकता है, लिवर कैंसर हो सकता है, पैनक्रिया खराब हो सकता है, किडनी आपकी डैमेज हो सकती है, ठीक है। और अगर आप एकदम यंग एज में दारू पी रहे हो ये सोच के कि चलो मज़े मज़े में पीते हैं, तो आगे जाके आपको इसका लॉन्ग टर्म इफेक्ट देखने को मिल सकता है। और ड्रग्स कब लेते हैं इंसान, अल्कोहल वगैरह कब लेता है? अपना परफॉर्मेंस इंप्रूव करने के लिए। अगर आप बहुत ज़्यादा एनाल्जेसिक स्टेरॉइड्स वगैरह यूज़ करते हो तो उसका आपकी बॉडी में उल्टा असर देखने को मिलता है, ठीक है। यानी कि फीमेल्स के केस में मेल्स वाले कैरेक्टर आ जाते हैं। अगर फीमेल बहुत ज़्यादा ड्रग्स लेगी तो उसको दाढ़ी मूछ आना चालू हो जाती है, उसकी आवाज़ एकदम आदमियों जैसे होना स्टार्ट हो जाती है, मेंस्ट्रुअल साइकिल इम्प्रॉपर हो जाता है, ओवरी डेवलपमेंट स्टॉप हो जाता है। और मेल्स के केस में उल्टा हो जाता है, मेल्स के केस में ब्रेस्ट डेवलपमेंट हो जाता है, टेस्टिकल डेवलपमेंट स्टॉप हो जाता है, उनकी आवाज़ फीमेल जैसे होना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है, ओके। और मेल्स टकले वगैरह भी होना स्टार्ट हो जाते हैं। बचना है अगर हमको ये एडिक्शन से या अल्कोहल से बचना है तो बातचीत करो, अपनी प्रॉब्लम को अपने टीचर्स, अपने फ्रेंड्स, अपने पेरेंट्स के साथ शेयर करो और अच्छी कंपनी में रहो। गलत फ्रेंड्स ग्रुप मत बनाओ, गलत पीयर ग्रुप मत बनाओ और प्रेशर मत लो किसी चीज़ का। पर इतना चीज़ याद रखो कि पेरेंट्स कभी भी आपका बुरा नहीं चाहेंगे, वो जो कुछ भी बोलते हैं आपके अच्छे के लिए बोलते हैं। और बात करो, बात करने से आधे से ज़्यादा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, ठीक है। So here we are done with this chapter. मैंने अपनी पूरी कोशिश की है कि मैं छोटे छोटे पार्ट्स में क्यों ना सही पर आपको ये चैप्टर प्रोवाइड कर सकूं। बिल्कुल भी मेरे गले की बोलने की हालत नहीं और पता नहीं और कितने दिन लगने वाले हैं ठीक होने में।
तो आई होप कि आप लोगों की इन लेक्चर से हेल्प हो रही है and I promise, trust me, I promise tenth February से पहले आपको कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन वाला चैप्टर मिल जाएगा, ठीक है। बस थोड़ा और पेशेंस रखो, मैं थोड़ी जिंदा हो जाऊं तो मैं डेफिनेटली कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन वाला चैप्टर अपलोड करूंगी। तब तक जो बच्चे mhtcet के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो इस पर ऑलरेडी हमने सिक्स मॉक टेस्ट अपलोड कर दिए हैं, प्लस इस पर चैप्टर वाइज मॉक टेस्ट भी अपलोड होने वाले हैं, प्लस लाइव लेक्चर्स इसमें ऑलरेडी चालू हैं जो नाइन्थ फरवरी तक चलने वाले हैं, फिर डायरेक्ट सेवेंथ मार्च से स्टार्ट होंगे। तो बहुत कुछ आपको इस मटेरियल में दिया गया है। आप वरदान बैच ज्वाइन कर सकते हो और समझो अगर बैच नहीं भी ज्वाइन करना है तो भी ऐप डाउनलोड करके आप इसका फ्री मटेरियल का फ़ायदा उठा सकते हो, पीडीएफ वगैरह डाउनलोड कर सकते हो। ये चैप्टर का पीडीएफ आपको ऐप, ऐप जब डाउनलोड करोगे तो लॉगिन करने के बाद आपको ये फ्री मटेरियल सेक्शन में इसका नोट्स मिल जाएगा, ठीक है। तो आई होप आपको मेरी खांसी के अलावा लेक्चर भी अच्छे से सुनाई दिया होगा, अच्छे से समझ में आया होगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा महाराष्ट्र स्टूडेंट्स के साथ शेयर करो, चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना। और हमारा जो एनसीईआरटी वाला चैनल है उस चैनल पे भी हम डेली नीट के पोल्स अपलोड करते हैं, तो आप कम्युनिटी सेक्शन चेक करो एनसीईआरटी वाले चैनल का और एनसीईआरटी चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखो। चैनल का नाम है Gyanlab NCERT. I hope you people are taking care of your health and also preparing well for your boards. You have my best wishes and my cooperation. मैंने प्रॉमिस किया है आपके सारे चैप्टर का Oneshot आपको मिलेगा तो मिलेगा, लेकिन थोड़ा सा सब्र रखो और जल्दी मिलेगा कंटिन्यूअसली, ठीक है। Bye bye, take care, see you soon, bye bye.